जय हिंद, welcome to study battle. देखिए, हम लोग स्टार्ट करेंगे आज से बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन दृष्टि करंट अफेयर ghatana chakra 2024, जिसमें 1 सितंबर 2023 से लेकर 30 सितंबर 2024 तक का टोटल इसमें अद्यतन है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा जो अपकमिंग एग्जाम है, खासतौर से यूपीपीसीएस और ro aro के लिए, साथ ही साथ बीपीएससी एग्जाम के लिए भी रामबाण होगा। सबसे पहले राष्ट्रीय घटनाक्रमों को देखेंगे, इसके बाद जैसे ही चैप्टर कंप्लीट होगा 100 mcq राष्ट्रीय घटनाक्रम की, जो कि बहुत ही अच्छे ढंग से कंपाइलेशन किया रहेगा। सबसे पहले देखते हैं पहला जो है, एक राष्ट्र एक चुनाव के प्रस्ताव को मंजूरी मिली है, तो इसके विषय में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले देखिए, भारत के संदर्भ में अगर देखा जाए, समकालिक चुनावों से तात्पर्य है कि लोकसभा, सभी राज्य विधानसभाओं और जितने भी लोकल चुनाव होंगे, जो लोकल निकायों के या स्थानीय निकायों के लिए एक साथ चुनाव कराए जाने का प्रस्ताव रहा है। इसमें एक देश एक चुनाव के नाम से इसको जानते हैं, वन नेशन वन इलेक्शन के नाम से में। देखिए, इससे पहले अगर देखा जाए देश में 1951 से लेकर 52 तक और इसके अलावा 1967 तक लोकसभा और राज्य, राज्य विधानसभा हैं, इनके जो निर्वाचन अधिकांशतः अगर एक साथ कराए गए थे। इसके बाद ये चक्र धीरे धीरे टूट गया और अब निर्वाचन लगभग प्रत्येक वर्ष एक वर्ष के भीतर अलग-अलग स्थानों पर आयोजित किए जाते हैं, जिसमें बहुत अधिक खर्च होते हैं। साथ ही साथ जो आचार, आदर्श आचार संहिता है, इन सब के लंबे समय तक लागू रहने के कारण विकास कार्यों में दीर्घ अवधियों के लिए व्यवधान उत्पन्न होता है। तो हाल में देखिए, भारत के विधि आयोग ने निर्वाचन विधियों में सुधार पर अपनी 170वीं रिपोर्ट में प्रत्येक वर्ष बिना उपयुक्त समय के निर्वाचन के चक्र का अंत किए जाने की सिफारिश किया है। तो इसको हम लोग देखेंगे इसमें, ठीक है। इसके अलावा अगर हम देखें इसमें कोई इस, स्मरणीय पॉइंट जो है, पहला स्मरणीय पॉइंट है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 18 सितंबर 2024 को एक राष्ट्र एक चुनाव के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान किया है। और इस प्रस्ताव, जो कि यह प्रस्ताव पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाली उच्च स्तरीय समिति ने 14 मार्च 2024 को अपना रिपोर्ट को सौंपा या रिपोर्ट को दिया। इस प्रस्ताव में था कि देश में दो चरणों में चुनाव कराए जाएंगे। प्रथम चरण में लोकसभा और सभी विधानसभाओं के चुनाव एक साथ आयोजित किए जाएंगे, जबकि द्वितीय चरण में 100 दिनों के अंदर स्थानीय निकायों के चुनाव आयोजित करने होंगे। समकालीन चुनाव के कार्यान्वयन को सक्षम करने के लिए संसद में दो प्रकार के संशोधन विधेयक को प्रस-, प्रस्तुत करने का प्रस्ताव है। इसमें है कि एक संवैधानिक संशोधन विधेयक और दूसरा विधानसभा वाले केंद्र शासित प्रदेशों के कानून में परिणामी संशोधन होगा। साथ ही साथ निर्वाचन के पहले चरण की अभिप्राप्ति के लिए अनुच्छेद 83 संसद के दोनों सदनों की अवधि अनुच्छेद एक सौ बहत्तर राज्य विधानमंडल की अवधि में संशोधन करते हुए अनुच्छेद बयासी क को अंतःस्थापित किए जाने के लिए एक संवैधानिक संशोधन विधेयक पुनर्स्थापित किया जाएगा। ठीक है, तो I hope इतना क्लियर हो गया होगा। और इस संशोधन के लिए राज्यों का अनुसमर्थन की आवश्यकता नहीं होगी। साथ ही साथ दूसरे चरण में नगर पालिकाओं और पंचायतों के चुनाव, लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के चुनाव होने के हंड्रेड डेज मतलब सौ दिन के अंदर ही आयोजित करने हेतु एक संवैधानिक संशोधन विधेयक पूरा स्थापित किया जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दी गई संविधान संशोधन की शर्तों को पूरा करना होगा। साथ ही साथ प्रथम शर्त यह है कि इसके अनुसार यह है कि दोनों सदनों में कुल सदस्यों के आधे से अधिक सदस्यों का मतदान किया जाना अनिवार्य है। द्वितीय शर्त यह हुआ कि प्रथम शर्त के अधीन रहते हुए उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों की संख्या के दो तिहाई सदस्य संशोधन के पक्ष में हो। दोनों सदनों में पारित होने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर से विधेयक बन जाएगा। और देखिए द्वितीय चरण के प्रस्ताव यानी जो स्थानीय निकायों के चुनाव, केंद्र और राज्यों के चुनाव के हंड्रेड डेज के अंदर ही कराने का जो विधेयक को राष्ट्रपति के पास हस्ताक्षर हेतु भेजने से पूर्व आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडलों का अनुसमर्थन भी कराना होगा। ठीक है, तो हम देख सकते हैं वन नेशन वन इलेक्शन उच्च समिति जो उच्च समिति थी इसमें आठ सदस्य थे। गठन किया गया था दो सितंबर 2023 को। अध्यक्ष थे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। इसके अलावा जो सदस्य रहे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, गुलाम नबी आज़ाद, वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष एन के सिंह और लोकसभा के पूर्व महासचिव डॉक्टर सुभाष कश्यप। इसके अलावा देखिए वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे और संजय कोठारी जो कि पूर्व मुख्य सतर्कता आयोग के अध्यक्ष रहे होंगे। इसके अलावा देख सकते हैं अर्जुन राम मेघवाल विशेष आमंत्रित सदस्य। ठीक है, तो I hope clear हो गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट है जो कि पीएम आशा योजना जारी करने या जारी रखने को मंजूरी मिला है। 2018 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एक नई व्यापक योजना प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान पीएम आशा को मंजूरी दिया था। केंद्रीय मंत्रिमंडल या केंद्रीय बजट 2018 में की गई घोषणा के अनुरूप इस योजना का उद्देश्य है कि किसानों को उनकी उपज के लाभकारी मूल्य प्रदान करना। स्पष्ट यह है कि यह योजना किसानों को उनकी फसल के लिए एमएसपी प्रदान करने पर आधारित है। 18 सितंबर 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पीएम आशा के अंतर्गत जो शामिल योजनाएं हैं इनको जारी रखने हेतु स्वीकृति प्रदान की है। तो इसमें देख सकते हैं जो कार्यकाल रहेगा 2025 से 2026 तक लगभग पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का व्यय होगा। पीएम आशा के जो निम्न कंपोनेंट इसमें देख सकते हैं, पहला तो है पीएसएस प्राइस सपोर्ट स्कीम और सेकंड है कि price stabilization fund and third is price deficit payment scheme PDPS.
हिंदी में देख सकते हैं। और साथ ही साथ एम आई एस है, मार्केट इंटरवेंशन स्कीम भी है, ठीक है। I hope clear हो गया होगा। पीएम आशा के परिणामस्वरूप किसानों को उनके उत्पादों हेतु उचित मूल्य दिलाने के साथ साथ उपभोक्ता को मिलने वाली आवश्यक वस्तुओं के मूल्यों में आने वाले उतार चढ़ाव को नियंत्रित किया जा सकेगा। अब देखेंगे थर्ड जो है कि पीएम जनजाति, बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्नत ग्राम अभियान। पीएम जनजाति जो प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान में देख सकते हैं, केंद्रीय बजट 2024-25 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने जो ट्राइबल्स कम्युनिटीज हैं, जो जनजातीय समुदाय हैं, इनकी सामाजिक और आर्थिक स्थिति में सुधार करने के लिए प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान को प्रारंभ करने की घोषणा किया है। इसके तहत देख सकते हैं जनजाति बहुल गांव और जो आकांक्षी जिले में सभी जनजाति परिवारों को पूर्ण कवरेज सुनिश्चित किया जाएगा। इसमें लगभग तिहत्तर हज़ार, सॉरी, तिरसठ हज़ार गाँव शामिल है, जिसमें से पाँच करोड़ जनजाति लोगों को लाभ मिलेगा, ठीक है। तो इसमें स्मरणीय पॉइंट को देख सकते हो, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अठारह सितंबर 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में जो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान को मंजूरी प्रदान किया है। इसमें कुल जो परिव्यय हो गया उन्यासी हज़ार एक सौ छप्पन करोड़ रुपये निर्धारित किया गया है। टोटल जो सेंट्रल का शेयर रहेगा छप्पन हज़ार तीन सौ तैंतीस करोड़ रुपये और जो राज्यों का हिस्सा रहेगा बाईस हज़ार आठ सौ तेईस करोड़ रुपये। ये तेईस जो तीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के जो जनजातीय बहुल गांव पाँच सौ उनचास गांव और दो हज़ार सात सौ चालीस ब्लॉक इसमें शामिल हो गए। इस अभियान के अंतर्गत टोटल 25 कार्यक्रम शामिल है, जिनमें सत्रह मंत्रालयों के द्वारा कार्यान्वित किया जाएगा। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय के माध्यम से स्वदेश दर्शन के अंतर्गत एक हज़ार गृह प्रवासों को बढ़ावा दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देख सकते हैं इसका उद्देश्य यही है कि जनजातीय क्षेत्रों के पर्यटन क्षमता का दोहन करना और जनजातीय समुदायों को वैकल्पिक आजीविका प्रदान करना। 2011 जनगणना के अनुसार अगर देखा जाए टोटल एसटी जो पॉपुलेशन है दस दशमलव चार पाँच करोड़ है और देश भर में सात सौ पचास सात सौ पाँच से, से अधिक जनजाति समुदाय। सबसे इंपॉर्टेंट देखिए इसमें आपको पॉइंट जो देखने को मिला तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है सात सौ पाँच सात सौ पाँच है। इसके अलावा देख सकते हैं दो दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार टोटल अगर देखा जाए इसमें तो इसको देख सकते हैं और दस दशमलव चार पाँच करोड़ ये है, ठीक है। अब देखते हैं बायो राइड योजना के विषय में। बायो राइड योजना के विषय में हम लोग डिस्कस करेंगे, बायो राइड योजना, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग देखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट ये भी रहेगा, ग्लोबल बायो इंडिया जैव प्रौद्योगिकी से संबंधित हितधारकों का एक विशाल अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। इस वार्षिक कार्यक्रम का आयोजन जो कि बीरेक इसको बोलते हैं, biotechnology industries research assistant council, जो कि जैव प्रौद्योगिकी उद्योग अनुसंधान सहायता परिषद, इसमें इनके द्वारा जैव प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम है और ग्लोबल बायो इंडिया 2024 का चौथा संस्करण जो कि नई दिल्ली में किया गया अभी हाल में 12 से लेकर 14 सितंबर के मध्य। स्मरणीय पॉइंट ये है कि देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा बायोराइड योजना को मंजूरी दिया गया है। बायोराइड का सबसे इंपॉर्टेंट है कि देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट है कि फुल नेम क्या है। फुल नेम देख सकते हैं, इसमें है कि biotechnology research innovation and entrepreneurship development BioRIDE का फुल नेम है, जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान नवाचार और उद्यमिता विकास। बायोराइड योजना में जैव प्रौद्योगिकी विभाग की जो दो योजनाएं हैं, पहला तो है जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान और विकास, सेकंड है कि औद्योगिक और उद्यमिता विकास का विलय किया गया है। इस योजना में अगर देखा जाए तो बायो मैन्युफैक्चरिंग और बायो फाउंड्री नामक एक नया घटक को शामिल किया गया है। बायोराइड का कार्यान्वयन जो कि पंद्रहवें वित्त आयोग की अवधि दो हज़ार इक्कीस बाईस से लेकर दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के दौरान किया जाएगा। इसमें यही होगा कि बायोराइड योजना नवाचार और जैव उद्यमिता की बढ़ावा देगी, ठीक है। तो अब देखते हैं bio E three, triple E three, मतलब अभी आगे मिलेगा ट्रिपल ई का मतलब क्या है, इसको हम डिस्कस करेंगे। 24 अगस्त 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा बायो ई थ्री, जिसको बोलते हैं ई से ट्रिपल ई से, इसका तीनों का अलग अलग है डिफिनेशन। जैसे जो फर्स्ट ई है इसका मतलब हो गया economy and then environment and then employment, तो बायो ई थ्री बोला गया इसको, biotechnology for economy environment and employment. इसके अलावा अगर हम बात करें, इसके अलावा अगर हम बात करें देखिए नेक्स्ट है कि बायो थ्री निम्न छः व्यापक फोकस क्षेत्रों पर आधारित है। पहला है कि जैव आधारित रसायन एंड एंजाइम, सेकंड है functional food and smart protein, third है कि प्रिसीजन बायो बायोथरिंग, ठीक है, और जलवायु लचीली कृषि जिसको बोलते हैं क्लाइमेट रेजिलेंट एग्रीकल्चर, पांचवा है कार्बन कैप्चर एंड उपयोग, और छठा है भविष्यवाणी समुद्री अनुसंधान परिषद। नमो भारत रैपिड रेल का उद्घाटन किया गया है, तो इसको देखते हैं। Make in make in India कार्यक्रम की सफलता के एक उत्कृष्ट उदाहरण में के रूप में देखा जाए तो भारतीय रेलवे ने भारत की पहली स्वदेशी semi high speed train Vande Bharat को लॉन्च किया है। इसमें देख सकते हैं 15 फरवरी 2019 को पहली Vande Bharat train express train को नई दिल्ली, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी मार्ग पर रवाना किया गया। वंदे भारत एक्सप्रेस की अधिकतम जो गति है 160 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो देख सकते हैं केंद्रीय रेल मंत्री कौन है, पहला तो यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अश्विनी वैष्णव ने बी ई एम एल लिमिटेड के बेंगलुरु रेल परिसर से भारत की पहली Vande Bharat sleeper train set को रवाना किया है। और स्मरणीय पॉइंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गुजरात में भारत की पहली वंदे मेट्रो ट्रेन का भी उद्घाटन किया है 16 सितंबर 2024 को।
और इस ट्रेन का संचालन होगा गुजरात के अहमदाबाद और भुज के मध्य किया जाएगा और नमो भारत रैपिड रेल के रूप में किया जाएगा। नमो भारत रैपिड रेल पारंपरिक मेट्रो प्रणाली से काफ़ी अलग है और भारतीय मेट्रो ट्रेन आमतौर पर एक शहर की सीमा के अंतर्गत ही संचालित होती है, जबकि नमो भारत रैपिड रेल को इंटरसिटी कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें, अब देखिए मिशन मौसम बहुत इंपॉर्टेंट है, मिशन मौसम भी देखिए इसमें 11 सितंबर 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में मिशन मौसम को स्वीकृति प्रदान किया गया। दो वर्षों के लिए इस मिशन में 2000 करोड़ रुपये का परिव्यय निर्धारित किया गया है। इसका उद्देश्य है कि हर मौसम के लिए अधिक तैयार और जलवायु स्मार्ट भारत का निर्माण करना। दसवां पॉइंट है कि केंद्रीय पृथ्वी पृथ्वी वित्त मंत्रालय के द्वारा मुख्य रूप से कार्यान्वित किया जाएगा और इसमें तीन संस्थान इस मिशन को कार्यान्वित करेंगे, जिसमें से इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, सेकंड है कि Indian Institute of Tropical Meteorology जो कि पुणे में है, थर्ड है कि National Centre for Medium Range Weather Forecasting जो कि नोएडा में है। ये तीनों संस्था इसको कार्यान्वित करेंगे। मिशन मौसम की परिकल्पना एक बहुआयामी और परिवर्तनकारी पहल के रूप में की गई, जो भारत के मौसम और जलवायु संबंधी विज्ञान, अनुसंधान और सेवाओं को अभूतपूर्व बढ़ावा देगी। इसके अलावा देखिए मिशन मौसम हाई प्रिसीजन के साथ मौसम की भविष्यवाणी करने के लिए एक नया न्यू बेंचमार्क स्थापित करेगा। इसके लिए इस मिशन के साथ उन्नत अवलोकन प्रणालियों, उच्च प्रदर्शन कंप्यूटिंग एवं मशीन लर्निंग जैसी अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियों को एकीकृत किया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें नेक्स्ट में तो इस मिशन के अंतर्गत उन्नत सेंसर रहेंगे, उच्च प्रदर्शन वाले सुपर कंप्यूटिंग के साथ अगली पीढ़ी के रडार और उपग्रह प्रणाली को शामिल किया जाएगा। अब देखेंगे स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 के विषय में 2019 में केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, जिसको बोलते हैं नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, को लॉन्च किया गया है केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अंतर्गत। और इसका उद्देश्य यही है कि शहर और क्षेत्रों और राष्ट्रीय स्तर पर वायु क्वालिटी जो कि वायु गुणवत्ता में सुधार लाना। ठीक है, इसके तहत पाँच वर्षों में जो पार्टिकुलेट मैटर है पीएम टेन और PM two point two, two point five के स्तरों में बीस से तीस प्रतिशत क्या करना है, कटौती करना है और इसको निर्धारित किया गया है। एनसीएपी के तहत वायु गुणवत्ता में सुधार हेतु 130 शहरों को लक्षित किया गया। स्वच्छ वायु संरक्षण केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की एक नई पहल है, जिसका उद्देश्य है कि एयर क्वालिटी के आधार पर 130 एनसीएपी शहरों की रैंकिंग तैयार करना। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण के तहत शहरों की रैंकिंग तैयार करने के लिए उनसे उन्हें जनसंख्या के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। पहला है कि श्रेणी वन, श्रेणी वन में अगर देखा जाए तो टोटल शहरों की संख्या 47 है, जनसंख्या 10 लाख से अधिक है। श्रेणी टू में फोर्टी थर्ड है और जनसंख्या तीन से दस लाख की जनसंख्या है। श्रेणी थर्ड में टोटल शहरों की संख्या चालीस है और तीन लाख से कम जनसंख्या। प्रत्येक श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाली शीर्ष तीन शहरों को केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा पुरस्कृत किया जाएगा। साथ ही साथ इन शहरों को राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत राष्ट्रीय स्वच्छ वायु शहर नेशनल क्लीन एयर सिटी की उपाधि से सम्मानित किया जाएगा। सात सितंबर 2024 को जयपुर में नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 के परिणाम की घोषणा की गई है। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव और राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने स्वच्छ वायु सर्वेक्षण अवार्ड 2024 को प्रदान किया गया है। इसमें देख सकते हैं स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 में तीन शहर हैं। पहला रैंक जो आया है सूरत, जो कि गुजरात का शहर है। सेकंड मध्य प्रदेश का शहर जबलपुर और थर्ड है उत्तर प्रदेश का शहर आगरा। ये स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 के शीर्ष तीन शहर हैं, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के। वहीं पर अगर हम बात करें श्रेणी टू में फिरोजाबाद है, अमरावती और झांसी है और श्रेणी थर्ड में रायबरेली, नलगोंडा और नालागढ़ है। वहीं पर देखिए स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 की स्थिति में देख सकते हैं आगरा आपको पता है कि ओवरऑल रैंकिंग में थर्ड नंबर पे है, लेकिन यूपी में नंबर वन है। लखनऊ फोर्थ है, कानपुर पांचवा है, तेरह वाराणसी है, गाजियाबाद बाईस नंबर पर, प्रयागराज चौबीस और मेरठ है ट्वेंटी नाइन नंबर पर। श्रेणी सेकंड में फिरोजाबाद नंबर वन है, झांसी थर्ड है। श्रेणी थर्ड में भी रायबरेली नंबर वन है और अनपरा जो कि थर्ड नंबर पे है। अब देखिए स्वच्छ भारत मिशन को नेचर की मान्यता के विषय में दो अक्टूबर 2024 2014 को, सॉरी 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया स्वच्छ भारत मिशन को सार्वभौमिक स्वच्छता मतलब यूनिवर्सल सैनिटेशन कवरेज प्रदान करने की दिशा में एक आदर्श बदलाव का प्रतिनिधित्व करता है। यह विश्व के सबसे बड़े राष्ट्रीय व्यवहार परिवर्तन स्वच्छता कार्यक्रमों में से एक है। यह मिशन देश भर में घरेलू शौचालय उपलब्ध कराने के माध्यम से देश को खुले में शौच से मुक्त ओडीएफ पर केंद्रित करता है। अब तक देश में संपूर्ण स्वच्छता सुनिश्चित करने में रूपांतरित हो गया है। स्मरणीय पॉइंट यह है कि 2 सितंबर 2024 को विश्व के अग्रणी जो बहुविषयक मल्टी डिसिप्लिनरी विज्ञान जर्नल नेचर में एक आर्टिकल प्रकाशित हुआ था। इसमें अगर हम देख सकते हैं, इसका शीर्षक था स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत शौचालय का निर्माण और भारत में शिशु मृत्यु दर। इस लेख के तहत नेचर के द्वारा संचालित एक अध्ययन के परिणाम प्रकाशित किए गए। उल्लेखनीय पॉइंट यह है कि नेचर के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन और भारत में नवजात शिशु मृत्यु दर और पाँच वर्ष से कम वायु आयु के जो बच्चों हैं इनकी मृत्यु दर के मध्य संबंध की जांच करने के उद्देश्य से एक प्रायोगिक अध्ययन संचालित किया गया था। इस अध्ययन के तहत शिशु और बाल स्वास्थ्य के लिए स्वच्छ भारत मिशन के लाभों की पड़ताल की गई और इस अध्ययन में एक दशक 2011 से 2020 की अवधि में 35 भारतीय राज्य और केंद्रशासित प्रदेशों और 640 जिलों के आंकड़ों का विश्लेषण किया गया।
उपयुक्त क्षेत्रों में प्रति हजार जीवित जन्मों पर आईएमआर और you five M R पर ध्यान केंद्रित किया गया था। इस अध्ययन के अनुसार ऐतिहासिक रूप से भारत में शौचालयों तक पहुंच और बाल मृत्यु दर में विपरीत संबंध यूनिवर्स एसोसिएशन पाया गया। इस अध्ययन के परिणाम दर्शाते हैं कि जिला स्तर पर शौचालयों तक पहुंच में प्रत्येक हंड्रेड या प्रत्येक टेन परसेंटेज बिंदु की वृद्धि होने पर आईएमआर में औसतन पॉइंट नाइन परसेंटेज बिंदुओं तक की कमी और you five M R में वन पॉइंट वन बिंदुओं तक की कमी दर्ज की गई है। एस बी एम के अंतर्गत अगर देखा जाए तीस परसेंट से अधिक शौचालय कवरेज वाले जिलों में प्रति हज़ार जीवित जन्मों में I M R five point three और you five M R में सिक्स पॉइंट एक की कमी दर्ज की गई है। और एस बी एम के तहत अगर देखा जाए स्वच्छ भारत मिशन के तहत बड़े पैमाने पर शौचालयों के जो प्रावधान ने प्रतिवर्ष लगभग साठ से सत्तर हज़ार नवजात शिशुओं के जीवन की रक्षा करने में योगदान दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा देखते हैं स्वच्छता ही सेवा अभियान 2024 में और 17 सितंबर 2024 से 2 अक्टूबर 2024 तक किया गया। और स्वच्छता ही सेवा अभियान का आयोजन प्रतिवर्ष स्वच्छ भारत दिवस 2 अक्टूबर 2024 से पहले किया जाता है। इस अभियान का आयोजन आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा पेयजल और स्वच्छता विभाग जल शक्ति मंत्रालय के सहयोग से किया जाता है। और जो केंद्रीय विषय रहा इस बार का, स्वभाव स्वच्छता संस्कार स्वच्छता, फोर एस है, फोर एस है, स्वभाव स्वच्छ स्वच्छता संस्कार स्वच्छता। तेईसवां विधि आयोग के विषय में अगर देखा जाए तो भारत के लॉ कमीशन और गैर सार्वजनिक जो सार्वजनिक निकाय है जिसको बोलेंगे नॉन स्टेचुरी बॉडी, भारत सरकार के विधि और न्याय मंत्रालय के विधि कार्य डिपार्टमेंट ऑफ लीगल अफेयर के द्वारा जारी एक नोटिफिकेशन के द्वारा इसका गठन किया गया। कानून के क्षेत्र में अनुसंधान करने के लिए एक निश्चित समय सीमा के साथ इसका गठन किया जाता है। यह आयोग विचारार्थ विषयों के अनुसार केंद्र सरकार को रिपोर्ट के रूप में सिफारिश करता है। स्मरणीय पॉइंट यह है कि 2 सितंबर 2024 को केंद्रीय विधि और न्याय मंत्रालय बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मंत्रालय बहुत जरूरी है। केंद्रीय विधि और न्याय मंत्रालय के द्वारा भारत के जो तेईसवें विधि आयोग के गठन के लिए एक अधिसूचना को जारी किया गया। इसमें देख सकते हैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने तीन वर्षों एक सितंबर 2024 से लेकर इकतीस सितंबर इकतीस अगस्त 2027 तक के लिए तीन वर्षों के लिए तेईसवें विधि आयोग के गठन को मंजूरी दिया है। इसमें जो व्यक्ति शामिल हैं, एक पूर्वकालिक अध्यक्ष, चार पूर्वकालिक सदस्य और सचिव कार्य विभाग पदेन सदस्य के रूप में इस तरह आप देख सकते हैं। विधि आयोग का मुख्यालय जो कि नई दिल्ली में स्थित होगा और इसका कार्यकाल आप जानते हैं भारत के बाईसवें विधि आयोग का कार्यकाल इकतीस अगस्त 2024 को समाप्त हो गया था। और न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति जो कि ऋतुराज अवस्थी बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष थे। ठीक है, तो आई होप क्लियर हो गया होगा। इसका देखिए डिजिटल कृषि मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत की डिजिटल क्रांति के द्वारा कृषि क्षेत्र को रूपांतरित करने के उद्देश्य से केंद्रीय बजट 2023-24 के लिए भारत के लिए डिजिटल जो कि पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण की घोषणा किया गया है। तत्पश्चात बजट 2024-25 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा घोषणा के अनुसार केंद्रीय राज्य सरकार राज्यों की साझेदारी में अगले तीन वर्षों में कृषि के लिए डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना लागू होगी। इस पहल के तहत किसानों को उनकी भूमि को कवर किया जाएगा और इस वित्त वर्ष डीपीआई का उपयोग करते हुए 400 जिलों में खरीफ का डिजिटल फसल सर्वेक्षण, डिजिटल क्रॉप सर्वे किया जाएगा। इसका लक्ष्य यही है कि छः करोड़ किसानों और उनकी भूमि के विवरण के साथ रजिस्ट्रियों का अद्यतन अपडेट करना। स्मरणीय पॉइंट है कि 2 सितंबर 2024 को केंद्र सरकार के द्वारा डिजिटल कृषि मिशन को मंजूरी प्रदान की गई और इस मिशन हेतु तो कुल जो टोटल आउटले था 2817 करोड़ रुपए था, जिसमें टोटल सेंट्रल का शेयर था 1940 और शेष जो कि अन्य का था। और यह मिशन डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना के रूप में या स्ट्रक्चर पर आधारित है। इस मिशन का जो उद्देश्य या इस मिशन के तहत किसानों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए प्रौद्योगिकियों का उपयोग किया जाएगा, टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाएगा। वर्तमान में कृषि क्षेत्र और किसानों से संबंधित आंकड़े अलग अलग स्थानों पर बिखरे हुए हैं, तो इसमें देखते हैं इस परिप्रेक्ष्य में डिजिटल कृषि मिशन का उद्देश्य एक ही मंच पर सिंगल प्लेटफॉर्म पर एक समेकित डेटाबेस का निर्माण करना। साथ ही साथ इसमें हम लोग देखेंगे इसकी कई डेटाबेस अलग अलग प्लेटफॉर्मों के रख रखाव की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके फलस्वरूप किसान अपनी डिजिटल पहचान सुनिश्चित करने और उसे प्रमाणित करने में सक्षम हो जाएंगे और विभिन्न लाभों और सेवाओं को प्राप्त कर सकेंगे। इस मिशन के फलस्वरूप किसान बिना किसी जटिल कागजी कार्रवाई के लाभों और सेवाओं को प्राप्त कर सकेंगे। साथ ही साथ उन्हें विभिन्न कार्यालयों और सेवा प्रदाताओं के समक्ष भौतिक रूप से उपस्थित होने और बहुत ही कम या कोई आवश्यकता नहीं होगी। डिजिटल कृषि मिशन के भी विषय में देख सकते हैं। इसमें जो मूलभूत पिलर है इसमें देख सकते हैं, यह एक अम्ब्रेला स्कीम के रूप में डिजाइन किया गया है और इसमें अलग अलग कृषि पहलू को समर्थन प्रदान किया जा सके। इसमें दो मूलभूत स्तंभ जो फाउंडेशन पिलर है, पहला है कि एग्री स्टैक, सेकंड है कि कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम और इसके अंतर्गत इस मिशन में मृदा प्रोफाइल मैपिंग भी शामिल है। तीनों डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचनाएं किसानों केंद्रित डिजिटल सेवाओं को सक्षम बनाएंगी, साथ ही साथ कृषि क्षेत्र के लिए समयबद्ध और विश्वसनीय जानकारी की उपलब्धता भी सुनिश्चित करेंगी। एग्री स्टैक के विषय में देखते हैं किसान की पहचान। इसे एक किसान केंद्रित डीपीआई के रूप में डिजाइन किया गया है। इसके माध्यम से किसानों को कुशलता, आसानी और तेजी गति से सेवाओं और योजनाओं की आपूर्ति सुनिश्चित हो सकेगी। एग्री स्टैक के तीन घटक है। पहला है कि फार्मर रजिस्ट्री, सेकंड है कि geo referred village map, third है कि क्रॉप सोन रजिस्ट्री। और एग्री स्टैक के तहत किसान आईडी की शुरुआत की गई है और आधार कार्ड की तरह ही किसानों को एक किसान आईडी मिलेगी जो कि एक विश्वसनीय डिजिटल पहचान के रूप में कार्य करेगी और इसका रखरखाव जो कि राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा किया जाएगा। यह किसान आईडी अभिलेख, पशुधन, स्वामित्व, बोई गई फसल और प्राप्त लाभ सहित विभिन्न किसान संबंधित डेटा से जुड़ी होगी। और इसके अलावा अगर हम देखें, इसमें देखिए छः राज्य में प्रायोगिक परियोजनाएं संचालित कर संचालित की गई, जिसमें से उत्तर प्रदेश फर्रुखाबाद, गुजरात का गांधीनगर, महाराष्ट्र का बीड और हरियाणा का यमुनानगर, पंजाब का फतेहपुर साहिब और तमिलनाडु जो कि विरुधुनगर है। तीन वर्षों के दौरान 11 करोड़ किसानों के लिए डिजिटल पहचान के निर्माण का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। ठीक है, किसान ये बहुत इंपॉर्टेंट देखिए होने वाला है। 2024-25 में 6 करोड़ और 2025-26 में 3 करोड़ और 2026-27 में 2 करोड़ किसानों की किसान आईडी का निर्माण किया जाएगा। दो वर्ष के भीतर ही या दो वर्ष के अंदर ही राष्ट्रव्यापी डिजिटल फसल सर्वेक्षण को लॉन्च किया जाएगा। 2024-25 में 400 जिलों और 2025-26 के सभी जिलों को आच्छादित किया जाएगा। कृषि निर्णय सहायता प्रणाली के विषय में देख सकते हैं। यह प्रणाली फसलों, मिट्टी, मौसम और जल संसाधन आदि पर सुदूर संवेदन जो कि रिमोट सेंसिंग आधारित जानकारी को एकीकृत करने के लिए एक व्यापक भूस्थानिक प्रणाली का निर्माण करेगी। मृदा प्रोफाइल मैपिंग के विषय में देख सकते हैं। इस मिशन के तहत देश की लगभग 142 मिलियन हेक्टेयर कृषि भूमि के एक समय दस हज़ार के पैमाने पर विस्तृत मृदा प्रोफाइल मानचित्र सॉइल प्रोफाइल मैप तैयार करने की परिकल्पना की गई है। और इसके अंतर्गत देख सकते हैं डिजिटल सामान्य फसल अनुमान सर्वेक्षण, digital general crop estimation survey, वैज्ञानिक रूप से डिजाइन किए गए फसल कटाई प्रयोगों के आधार पर उपज का अनुमान प्रदान करता है। ठीक है, अब देखते हैं डी इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ही अच्छे ढंग से देखेंगे। इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन भारत को इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम डिजाइन और विनिर्माण के वैश्विक केंद्र के रूप में स्थापित करने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने 2021 में सेमिकॉन इंडिया कार्यक्रम, बहुत इंपॉर्टेंट है, सेमिकॉन इंडिया कार्यक्रम को मंजूरी प्रदान किया था। और जो भी सेमीकंडक्टर और जो डिस्प्ले इकोसिस्टम के विकास का एक व्यापक कार्यक्रम है। और इस कार्यक्रम के कुल जो टोटल परिव्यय किया जाएगा छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपये किया जाएगा और निर्धारित भी किया गया है। और इसके तहत अर्धचालक और डिस्प्ले निर्माण के साथ साथ डिजाइन के क्षेत्र में भी कंपनियों को विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी प्रोत्साहन पैकेज प्रदान किया जाएगा, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चर के क्षेत्र में एक नया युग की शुरुआत होगी। सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले जो परितंत्र के विकास के लिए जो लंबी अवधि के रणनीतियों को संचालित करने का उद्देश्य से इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है की स्थापना किया गया। इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन की स्थापना किया गया। ठीक है, तो I hope clear हो गया होगा। और यह डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के अंतर्गत एक विशेष और व्यापक व्यापार प्रभाव है। ठीक है, साथ ही साथ इसका देखा स्मरणीय पॉइंट है कि 2 सितंबर 2024 को गुजरात के साणंद में केंद्र सरकार ने सेमीकंडक्टर यूनिट की स्थापना की मंजूरी प्रदान किया है। इसमें आप देख सकते हैं यह कायंस सेमिकॉन प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा स्थापित किया जाएगा। टोटल तैंतीस हज़ार करोड़ रुपए के निवेश से स्थापित किया जाएगा। 60 लाख चिप्स प्रतिदिन बनेगी।
और साथ ही साथ जो इस इकाई में उत्पादित चिप्स का औद्योगिक, ऑटोमोटिव, इलेक्ट्रिक वाहन, उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स, दूरसंचार, मोबाइल फ़ोन जो विभिन्न सेक्टर हैं उनके उपयोग में प्रयोग किया जाएगा। और इससे पहले 2023 में केंद्र सरकार ने साणंद गुजरात में ही एक अर्धचालक यूनिट की भी स्थापना के लिए माइक्रोन टेक्नोलॉजी इंक के साथ प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान किया था। तो देश भर में देख सकते हैं तीन और अर्धचालक इकाइयों की स्थापना की मंजूरी प्रदान किया गया, जिसमें से देख सकते हैं धोलेरा गुजरात में, धोलेरा गुजरात फैब, और ये ताइवान की साझेदारी में स्थापित किया जाएगा। टोटल इसकी जो क्षमता होगी पचास हज़ार वार्फर्स स्टार्स पर मंथ होगी। ठीक है, सेकेंड है जो कि असम में अर्धचालक इकाई का स्थापना करेगा मोरीगांव असम में, जो कि टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड करेगा। सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपये निवेश से स्थापित की जाएगी। साथ ही साथ 48 मिलियन चिप्स पर दिन उसका उत्पादन किया जाएगा। तीसरा जो कि साणंद गुजरात में ही अर्धचालक इकाई जो कि CG power and industrial solution के द्वारा साणंद गुजरात में ही यह सुविधा स्थापित की जाएगी। और रेनेसांस इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन जापान और stars micro electronics Thailand public company limited के साझेदारी से स्थापित की जाएगी। टोटल इसमें निवेश जो कि छिहत्तर सौ करोड़ रुपए से की जाएगी और पंद्रह मिलियन चिप्स पर दिन होगा इसका निर्माण। उनतीस फरवरी 2024 को केंद्र सरकार के द्वारा स्वीकृत तीनों ही अर्धचालक संयंत्र इकाइयों का शिलान्यास तेरह मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया जाएगा किया गया। उसमें देख सकते हैं पांच अर्धचालक इकाइयों की स्थापना को मंजूरी प्रदान की गई। और इसमें देख सकते हैं भारत अमेरिका साझेदारी के विषय में अमेरिका विदेश विभाग ने भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन के साथ साझेदारी की घोषणा किया है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम लोग अब देखें सर्वोच्च न्यायालय का ध्वज और प्रतीक चिन्ह हाल में लॉन्च हुआ है, तो इसके विषय में देखते हैं। भारत का सर्वोच्च न्यायालय और भारत के संविधान के तहत एक सर्वोच्च न्यायिक निकाय है भारत का सर्वोच्च न्यायालय। और आर्टिकल 124 में उल्लेखित है कि भारत का एक सर्वोच्च न्यायालय होगा जो कि 26 जनवरी 1950 को भारत के संविधान के लागू होने के साथ ही साथ भारत का सर्वोच्च न्यायालय जो कि अस्तित्व में आया। हालांकि इसका उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को हुआ। क्वेश्चन आया है, भारत के पहले जो मुख्य न्यायाधीश थे हरिलाल जे कनिया थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। 28 जनवरी 2024 को सर्वोच्च न्यायालय ने अपना स्थापना दिवस मनाया है और, और अपना स्थापना हीरक जयंती वर्ष जो कि बोलते हैं इसको डायमंड जुबली ईयर की शुरुआत किया है। और 28 जनवरी 2025 को सर्वोच्च न्यायालय की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई, मनाई जाएगी।
देख सकते हैं नेक्स्ट है कि स्मरणीय पॉइंट है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय के ध्वज और राष्ट्रीय साइन है इसका अनावरण किया। ध्वज का रंग जो कि रहेगा नीला रंग का रहेगा। इस ध्वज में संविधान के खुले पन्ने से सर्वोच्च न्यायालय के गोलाकार भवन को उभरते हुए प्रदर्शित किया गया है। इस ध्वज में न्यायालय भवन को सुनहरे रंग से चित्रित किया गया है। इस ध्वज में न्यायालय के गोलाकार भवन के ऊपर अशोक चक्र को डिजाइन किया गया है। इस संपूर्ण डिजाइन को एक वृत्त द्वारा घेरा गया है, जिसके निचले भाग में लिखा गया है संस्कृत श्लोक में ये तो धर्मस्ततो जय लिखा गया है। मतलब इसका अर्थ है जहाँ धर्म है वहीं जीत है। और इस ध्वज के मध्य भाग में जो प्रदर्शित डिजाइन है भारत के सर्वोच्च न्यायालय के नए प्रतीक चिन्ह के रूप में कार्य करेगी। देख देख सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय के 75 वर्ष सिक्का और स्मारक डाक टिकट जारी किया गया है। तो इकतीस अगस्त से लेकर एक सितंबर 2024 को सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा राष्ट्रीय जिला न्यायपालिका सम्मेलन का आयोजन किया गया, जो कि भारत मंडपम नई दिल्ली में किया गया। उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। ठीक है, इस अवसर पर उन्होंने पचहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में एक नया सिक्का, एक सिक्का जो कि डाक स्मारक सिक्का को जारी किया है। अब देखते हैं वाडवड़ पत्तन का शिलान्यास किया गया। मेजर पोर्ट भारत में कुल मिला के बारह हैं, जो कि पूर्ण रूप से केंद्र सरकार के स्वामित्व के अधीन आते हैं, जो कि मेजर पोर्ट अथॉरिटी एक्ट 2021 के प्रावधान के द्वारा शासित किया गया है। यद्यपि भारत के वर्तमान में अगर देखा जाए तो पत्तन सुदृढ़ ग्राहक आधार, बुनियादी ढांचा और संरचना आदि सुविधाओं से लैस है, और लेकिन विस्तार संबंधी बाधाओं के कारण उनकी परिचालन क्षमता में वृद्धि संभव नहीं हो पाएगी। कंटेनर पोतों को लगातार बढ़ रहे आकार के कारण जवाहरलाल नेहरू पत्तन और मुंबई पत्तन इन पर बहुत ही ज़्यादा पहले से ही मतलब जगह कम होने की वजह से गंभीर चिंता का विषय बना रहा है। साथ ही साथ भारत के पश्चिमी तट पर गहरे पत्तनों का विकास करना अत्यंत आवश्यक हो गया है। तो इसमें देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वाडवड़ पत्तन को इसका शिलान्यास किया इकतीस तीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को महाराष्ट्र के पालघर जिले के डहाणू नगर के निकट, और और इसमें टोटल लागत आएगी छिहत्तर हज़ार दो सौ बीस करोड़ रुपए का। वाडवड़ पोर्ट प्रोजेक्ट लिमिटेड के द्वारा इसका निर्माण किया जाएगा। देखिए वीपीपीएल और JNPA Jawaharlal Nehru port Vadhavan को आप जान ही रहे हैं, और महाराष्ट्र मैरीटाइम बोर्ड के द्वारा एक विशेष प्रायोजन वाहन जिसको बोलते हैं स्पेशल पर्पज व्हीकल, जिसमें उसकी हिस्सेदारी लगभग छिहत्तर परसेंटेज और बीस परसेंट छब्बीस परसेंट रहेगी। हर मौसम के लिए उपयुक्त किया रहेगा ये, और सबसे गहरे, सबसे बड़े गहरे और वाले जल पत्तनों में से एक होगा, विश्व के टॉप टेन पत्तनों में से एक होगा। और यह पत्तन जो कि पारगम्य समय और लागत को कम करके अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग मार्गों से सीधे कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। यह पत्तन बड़े कंटेनर पोतों तथा अति विशाल मालवाहक पोतों को आसानी से ठहरने की क्षमता प्रदान करेगा। I hope clear होगा होगा और विकास के क्षेत्र में सहयोग देंगे। देखिए वाडवड़ पत्तन 2035 में 15 मिलियन की कंटेनर क्षमता जोड़ेगा। 2040 तक बढ़कर twenty third point nine million क्षमता हो जाएगी। तो भारत के जो 12 मेजर पोर्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला तो हल्दिया देख सकते हैं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पत्तन जो कि हल्दिया गुजरात कोलकाता में है। ओडिशा का पारादीप है, आंध्र प्रदेश का विशाखापट्टनम, तमिलनाडु में कामराजर पत्तन है, तमिलनाडु में ही चेन्नई पत्तनम भी है और तमिलनाडु में ही वी ओ चिदम्बरम पत्तन भी है। साथ ही गुजरात का कच्छ दीनदयाल पत्तन के नाम से है, मुंबई का मुंबई पत्तन महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में जवाहरलाल नेहरू पत्तन भी है, गोवा का मुरगांव पत्तन, कर्नाटका का नव मंगलुरु पत्तन और कोचिन पत्तन जो कि केरल में है। टोटल बारह हो गए, तेरहवां आपने देखा ही। अब देखिए कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स के विषय में 2023 को इसका चौथा संस्करण को जारी किया गया है और इसको जो डिजाइन किया गया है विश्व बैंक और S and P global market intelligence के द्वारा इसको डिजाइन किया गया है। इसमें देख सकते हैं 2023 में पूर्वी और दक्षिण पूर्व एशियाई पत्तनों ने सर्वोच्च या उत्कृष्ट प्रदर्शन किया। 20 स्थानों में से 13 स्थान यही हैं पूर्वी और दक्षिण पूर्व एशियाई पत्तनों के। लगातार दूसरे वर्ष चीन चाइना का जो यांगशान पत्तन है प्रथम स्थान पर रहा। पहली बार विश्व के शीर्ष हंड्रेड की सूची में भारत के नौ पत्तनों को शामिल किया, हंड्रेड की सूची में। और टॉप ट्वेंटी की सूची में विशाखापट्टनम का स्थान है जो कि उन्नीसवां स्थान पे है। 2022 में देख सकते हैं भारत का पत्तनों की सूची में एक सौ पंद्रहवां रैंक रहा है। तो टॉप सबसे भारत का सबसे टॉप नंबर पे है उन्नीस नंबर पे विशाखापट्टनम पत्तनम आंध्र प्रदेश का। नंबर वन पर चाइना का अभी आपने देखा यांगशान पत्तनम है, इसको आप स्टार मार्क लगा लीजिए, ठीक है। इसके अलावा देखिए ट्वेंटी सेवन नंबर मुद्रा पत्तनम गुजरात, पीपावाव पत्तनम है, कामराजर पत्तनम है, इस तरह आप देख सकते हैं। तो मेजर पोर्ट को आपने देखा। अब देखिए N I C D P national industrial corridor development programme, जो कि भारत का एक सबसे महत्वाकांक्षी बुनियादी ढांचा कार्यक्रम है, जो कि राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम है। इस कार्यक्रम का लक्ष्य है कि भारत में भविष्य के औद्योगिक शहरों का विकास करना, जो कि विश्व के सर्वोत्तम विनिर्माण और निवेश स्थलों के साथ कंपटीशन करेगा, कंपटीट कर पाएगा। इस दूरदर्शी कार्यक्रम के तहत नए औद्योगिक शहरों का निर्माण स्मार्ट शहरों के रूप में काम करने की परिकल्पना की गई है। और दिसंबर 2020 में भारत सरकार ने एनआईसीडीपी के अंग के रूप में चार जो फेज हैं और 11 औद्योगिक गलियारों के विकास को स्वीकृति प्रदान किया है। इन 11 गलियारों के अंतर्गत चार चरणों में 32 परियोजनाओं को शामिल किया गया है। 32 परियोजनाओं में सबसे पहले चार, जो पहला चरण में चार ग्रीनफील्ड औद्योगिक स्मार्ट शहर पहले से ही विकसित किए जा चुके हैं, जो कि चार अन्य वर्तमान में विकसित किए जा रहे हैं। तो इसके विषय में देखेंगे बारह नए औद्योगिक शहरों की स्थापना को मंजूरी दिया है हाल में ही केंद्र सरकार ने N C I D N I C D P के अंतर्गत अट्ठाईस अगस्त 2024 को। और इसमें देख सकते हैं बारह औद्योगिक शहरों देश के दस राज्यों में विस्तृत होगा। इन्हें छः प्रमुख गलियारों के रूप में प्लान किया गया है।
और 12 नए औद्योगिक शहरों में से केवल 11 शहरों के नाम की घोषणा किया गया है। जम्मू कश्मीर और हरियाणा के विधानसभा चुनावों के कारण आचार आदर्श आचार संहिता लागू होने के कारण एक शहर का नाम का उल्लेख नहीं किया गया है। नए स्वीकृत जो कि औद्योगिक शहर जिनके नाम घोषित कर दिए हैं, जिसमें से खुरपियाँ उत्तराखंड, राजपुरा पटियाला पंजाब, दिग्गी महाराष्ट्र, पल पलक्कड़ जो कि केरल का है, आगरा उत्तर प्रदेश का, प्रयागराज उत्तर प्रदेश, गया बिहार, जहीराबाद तेलंगाना, ओरवाकल आंध्र प्रदेश, कोपर्ती आंध्र प्रदेश और जोधपुर पाली राजस्थान इसका है। एनआईसीडीपी के जो 11 राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारे हैं, जिसमें देख सकते हैं दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा, अमृतसर कोलकाता औद्योगिक गलियारा, चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा, विजाग चेन्नई औद्योगिक गलियारा, मुंबई और बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा, उड़ीसा आर्थिक गलियारा, हैदराबाद नागपुर औद्योगिक गलियारा, हैदराबाद वारंगल औद्योगिक गलियारा और हैदराबाद बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा, साथ ही साथ कोयम्बटूर होते हुए कोच्चि तक सीबीआईसी का विस्तार, साथ ही साथ ग्यारहवां नंबर पर दिल्ली नागपुर औद्योगिक गलियारा है। ठीक है, जो चार विकसित ग्रीनफील्ड औद्योगिक स्मार्ट शहर है, इसमें से धोलेरा गुजरात का है, औरंगाबाद औद्योगिक शहर महाराष्ट्र, एकीकृत औद्योगिक टाउनशिप नोएडा का और एकीकृत औद्योगिक टाउनशिप मध्य प्रदेश का। अब देखेंगे एकीकृत पेंशन योजना के विषय में। हाल में केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों को वृद्धावस्था में इनकम सिक्योरिटी प्रदान करने के दृष्टिकोण के साथ ही एक नई यूनिफाइड पेंशन स्कीम को मंजूरी प्रदान किया है। इस नई योजना से केंद्र सरकार के लगभग तेईस लाख कर्मचारियों को लाभ प्राप्त होने की उम्मीद है। ऐसे कर्मचारी जो वर्तमान में जारी पेंशन योजना यथा नेशनल पेमेंट सिस्टम के तहत लाभार्थी हैं, उनके पास यूपीएस पर स्विच करने के लिए एक मुफ्त वन टाइम ऑप्शन होगा। भारत को अपने कर्मचारियों को यूपीएस के ढांचे, जो कि यूपीएस फ्रेमवर्क के तहत लाने का विकल्प प्रदान किया गया है। 25 अगस्त 2024 को अपने सभी कर्मचारियों के लिए यूपीएस को मंजूरी प्रदान करने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य बन गया है। इसके बाद देखिए स्मरणीय पॉइंट यह है कि 24 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने यूनिफाइड पेंशन स्कीम को मंजूरी दिया है। एक अप्रैल 2025 से प्रभावी होगा। इसका मुख्य विशेषता यही है कि देखिए सबसे पहले सुनिश्चित पेंशन कर्मचारियों को उनकी सेवानिवृत्ति से पहले अंतिम 12 महीनों में प्राप्त औसत मूल वेतन के 50 परसेंट के समतुल्य राशि मूल पेंशन के रूप में प्रदान की जाएगी। हालाँकि उपयुक्त पेंशन राशि को प्राप्त करने के लिए न्यूनतम 25 वर्षों की सेवा आवश्यक होगी। 25 वर्षों की कम अवधि के लिए अनुपातिक रूप से कम पेंशन कम से कम प्रदान जो कम पेंशन प्रदान की जाएगी। न्यूनतम 10 वर्षों तक सेवा करने वाले कर्मचारियों को यूपीएस के तहत पेंशन के पात्र होंगे। सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन के विषय में देखा जाए तो किसी कर्मचारी को उसके निधन से पहले प्राप्त पेंशन के 60 परसेंट के समतुल्य राशि को सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन के रूप में दी जाएगी।
अब देखते हैं सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन के विषय में। यह योजना न्यूनतम दस वर्षों की सेवा के बाद सेवानिवृत्त पर दस हज़ार रुपये प्रति माह की सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन प्रदान करने की गारंटी देता है। सुनिश्चित पेंशन, सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन, सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन पर जो इन्फ्लेशन इंडेक्सेशन लागू होगा। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें सेवानिवृत्त पर कर्मचारी ग्रेच्युटी के अतिरिक्त एकमुश्त के लिए पा, भी पात्र होंगे। ग्रेच्युटी के अतिरिक्त एकमुश्त लमसम अमाउंट के लिए भी पात्र होंगे। यूपीएस के कार्यान्वयन के लिए कर्मचारी का योगदान वेतन मूल वेतन प्लस महंगाई भत्तन का दस परसेंट रहेगा, जबकि केंद्र सरकार का योगदान इसमें अट्ठारह दशमलव पाँच परसेंटेज का होगा। एनपीएस वात्सल्य अवयस्क बच्चों के लिए नई पेंशन योजना, इसमें देख सकते हैं केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा केंद्रीय बजट 2024-25 में अवयस्क बच्चों के लिए एक नई पेंशन योजना की वात्सल्य की घोषणा किया गया है। इसमें जो कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम है, <clears throat> अठारह वर्ष से कम आयु के जो सभी अवयस्क नागरिक इस योजना के लिए पात्र होंगे। इसके लिए न्यूनतम एक हज़ार रुपये का योगदान करना होगा। अधिकतम योग, योगदान की कोई सीमा नहीं है। माता पिता और अभिभावकों के द्वारा अवयस्क बच्चों के लिए अंशदान दिया जाएगा। समान एनपीएस खाते में बदला जाएगा, ठीक है, वयस्क होने पर। अब देखिए N I R F India ranking 2024 के विषय में नेशनल इंस्टीट्यूशंस रैंकिंग फ्रेमवर्क की शुरुआत 29 सितंबर 2015 की गई। एन I R F देश भर में जो उच्च शिक्षा संस्थान है इसको रैंकिंग प्रदान करने के लिए एक कार्यप्रणाली की रूपरेखा तैयार करता है और इंडिया रैंकिंग का प्रथम संस्करण 2016 में जारी किया गया था। इसमें देख सकते हैं धर्मेंद्र प्रधान जी ने 12 अगस्त 2024 को नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क के अंतर्गत इंडिया रैंकिंग 2024 को जारी किया है। यह देश के सबसे ranking of higher education institutions है और इसको नई दिल्ली भारत मंडपम में जारी किया गया है। नौवां संस्करण है। इसमें आठ कैटेगरी है: overall, college, universities, research institution, innovation, state public university और ओपन यूनिवर्सिटी, साथ ही साथ स्किल यूनिवर्सिटी है। तीन श्रेणियों यथा राज्य सार्वजनिक विश्वविद्यालय, मुक्त विश्वविद्यालय, कौशल विश्वविद्यालय 2024 में पहली बार इंडिया रैंकिंग में शामिल की गई। इंडिया रैंकिंग के तहत आठ विभिन्न विषयों या सब्जेक्ट डोमेन के अंतर्गत भी संस्थानों को रैंक प्रदान किया गया है। लगातार छठवें वर्ष ओवरऑल कैटेगरी में लगातार छठवें वर्ष आईआईटी मद्रास को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। अभियांत्रिकी विषय में आईआईटी मद्रास को लगातार नौवें वर्ष प्रथम स्थान हुआ है। वहीं से विश्वविद्यालय की श्रेणी में बेंगलुरु को लगातार नौवें वर्ष प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो ये देख सकते हैं सभी रैंकिंग में इंडिया रैंकिंग ओवरऑल में अगर देखा जाए तो आईआईटी मद्रास नंबर वन है और आईआईएम जो कि भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु सेकंड नंबर पे। इसी तरह देख सकते हैं इंडिया रैंकिंग जो कि उत्तर प्रदेश का जो आईआईटी कानपुर पाँचवां नंबर पे है, यूपी के श्रेणी में देखा जाए बीएचयू ग्यारहवें नंबर पे है, एएमयू सोलहवां नंबर पे है। वहीं पे देख सकते हैं इंडिया रैंकिंग के जो विभिन्न श्रेणियों में देखिए विश्वविद्यालय श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु है, कॉलेज श्रेणी में हिंदू कॉलेज दिल्ली है, अनुसंधान श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, नवाचार श्रेणी में आईआईटी बॉम्बे और मुक्त विद्यालय श्रेणी में इग्नू नई दिल्ली है। इसके अलावा कौशल विश्वविद्यालय में Symbiosis skill and professional universities है, राज्य सार्वजनिक विश्वविद्यालय में अन्ना विश्वविद्यालय चेन्नई और तमिलनाडु है। इसके अलावा देख सकते हैं विभिन्न विषयों में शीर्ष स्थान अभियांत्रिकी में IIT Madras, IIM Ahmedabad management में है, जामिया हमदर्द जो कि नई दिल्ली ये आपको फार्मेसी की श्रेणी में है, चिकित्सा के श्रेणी में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली है, दंत श्रेणी में Saveetha institute of medical and technical sciences Chennai है, विधि में national law school of India university Bengaluru में है, वास्तुकला और नियोजना नियोजन जो कि आईआईटी रुड़की है, कृषि और संबंध क्षेत्र में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली है। अब देखेंगे उत्तराखंड सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक के विषय में बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ग्रॉस इन्वायरमेंट प्रोडक्ट सूचकांक को मानवीय हस्तक्षेपों के कारण होने वाले जो इकोलॉजिकल डेवलपमेंट का मूल्यांकन करने के लिए विशेष रूप से डिजाइन किया गया है। जीईपी के जो ग्रास इन्वायरमेंट प्रोडक्ट के चार आवश्यक स्तंभ है, जिसमें से वायु, जल, मृदा और वन है। चार पर्यावरणिक कारकों में अगर सुधार हो रहा है तो जीईपी सूचकांक में वृद्धि देखने को मिलती है। ठीक है, तो इसको आप ध्यान से देखेंगे। और अगर नकारात्मक सुधार हो रहा है तो इसमें गिरावट देखने को मिलता है सुधार न होने पर। इसमें देखिए स्मरणीय पॉइंट है कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के द्वारा उत्तराखंड सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक को लॉन्च करने की लॉन्च किया गया है और इसका शुभारंभ करने वाला पहला देश, पहला राज्य बन चुका है अपने देश में। और पारिस्थितिकी को अर्थव्यवस्था से जोड़ना ही इसका उद्देश्य है। और चार मुख्य घटक हैं, आप जानते हैं, जलवायु, मृदा, वन और जीईपी जो इनके प्रभावी क्रियान्वयन के लिए एक प्रकोष्ठ बनाया जाएगा। आई होप क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग देखते हैं एसडीजी इंडिया रैंकिंग 2023-24 के विषय में। एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2023-24 में इंडिया इंडेक्स के विषय में अगर देखा जाए, सबसे पहले एसडीजी इंडिया इंडेक्स को 2018 में प्रकाशन किया गया था और एसडीजी इंडिया इंडेक्स और डैशबोर्ड संयुक्त राष्ट्र भारत यूएनडीपी इंडिया की साझेदारी में नीति आयोग के पहल है। इसका उद्देश्य है कि एसडीजी को प्राप्त करने की दिशा में हुई प्रगति के आधार पर भारतीय राज्य और केंद्रशासित प्रदेशों की रैंकिंग तैयार करना। इस सूचकांक का उद्देश्य है कि वैश्विक लक्ष्यों को प्राप्त करने में राज्य और केंद्रशासित प्रदेशों के मध्य स्वच्छ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना। साथ ही साथ यह सूचकांक उन संवेदनशील क्षेत्रों और क्षेत्रीय अंतरालों की पहचान करने में राज्य और केंद्रशासित प्रदेशों में मदद करता है जिन पर अधिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता होगी।
स्मरणीय पॉइंट है कि 12 जुलाई 2024 को नीति आयोग के द्वारा एसडीजी इंडिया इंडेक्स का चौथा संस्करण को जारी किया गया है। इसका उपाध्यक्ष आप जानते हैं, नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। इसका विषय रहा है कि towards Viksit Bharat sustainable programme progress inclusive growth इसका रहा है, विषय रहा है। चौथा संस्करण जो कि 16 लक्ष्य और 17 में लक्ष्य पर क्वालिटेटिव एनालिसिस और 17 उपलक्ष्य और 113 संकेतकों पर आधारित है। एसडीजी इंडिया इंडेक्स के चौथे संस्करण के तहत प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए 16 एसडीजी और गोल वाइज स्कोर की गणना की गई है। साथ ही साथ इसमें देखा जाए तो लक्ष्यवार स्कोर से राज्य केंद्र शासित प्रदेशों के ओवरऑल समग्र स्कोर और कंपोजिट स्कोर की गणना की गई। जीरो से सौ तक का रेंज रहेगा और केंद्र केंद्र शासित प्रदेश ने हंड्रेड अंक प्राप्त किए हैं तो उनको यह दर्शाता है कि उसने लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। तो इसमें देख सकते हैं चारों कैटेगरी में वर्गीकृत किया है। जो जीरो से उनचास अंक है उसको बोलते हैं आकांक्षी। परफॉर्मर जो श्रेणी का रैंक रहेगा पचास से चौंसठ रहेगा और अग्रणी फ्रंट रनर का जो रैंक नंबर रहेगा पैंसठ से निन्यानवे, साथ ही साथ अचीवर का जो रैंक रहेगा हंड्रेड। तो इसमें देखिए कंपोजिट स्कोर टोटल अब भारत का रहा है इकहत्तर दर्ज किया गया है। और एस डी जी वन गरीबी उन्मूलन, एस डी जी एट सब बेकार और आर्थिक विकास, S D G third thirteen के विषय में अगर देखा जाए इसमें जलवायु कार्रवाई में महत्वपूर्ण प्रगति दर्ज की गई है। इन लक्ष्यों में अगर देखा जाए तो भारत फ्रंट रनर की श्रेणी में आ गया है। देश के सभी राज्य में ओवरऑल शुरुआत सुधार दर्ज की गई है। बत्तीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को अग्रणी के श्रेणी में किया गया। इसमें उत्तर प्रदेश का रैंक ट्वेंटी फाइव है, काफ़ी सुधार किया। इसके बाद जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड इस तरह देख सकते हैं। तो शीर्ष स्थान अगर देखा जाए तो केरल और उत्तराखंड है। केरल और उत्तराखंड को शीर्ष स्थान शीर्ष स्कोर भी मिला है, सेवेंटी नाइन स्कोर मिला, तमिलनाडु अठहत्तर। और वहीं पर अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश का स्थान स्कोर जो रहा है सिक्सटी सेवन रहा है, बिहार का फिफ्टी सेवन रहा है। और इसके अलावा अगर हम बात करें बिहार लास्ट में है अट्ठाईसवें नंबर पर। केंद्र शासित प्रदेश में चंडीगढ़ नंबर वन है। वहीं पर अगर केंद्र शासित प्रदेश में देख सकते हैं लद्दाख आठवें नंबर पे है। राज्यों का प्रदर्शन में देख सकते हैं कोई भी राज्य जीरो से उनचास के बीच में नहीं है। परफॉर्मेंस जो परफॉर्मर की श्रेणी में नागालैंड, मेघालय, बिहार, झारखंड है अच्छा परफॉर्मर। अग्रणी के श्रेणी में केरल, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, असम, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश है। और अचीवर्स के श्रेणी में कोई भी नहीं है।
वहीं पर देखिए केंद्र शासित श्रेणियों में कोई नहीं है, जो अग्रणी सभी लोग अग्रणी की श्रेणी में हैं, फ्रंट रनर की श्रेणी में। एसडीजी लक्ष्य आधारित शीर्ष राज्य में देख सकते हैं। एसडीजी वन में जो शीर्ष पे है तमिलनाडु, दादरा नगर हवेली और दमन और दीव है। एसडीजी वन जो गरीबी उन्मूलन है। एसडीजी टू में भुखमरी को समाप्ति, इसमें जो अग्रणी है केरल पुडुचेरी है। एसडीजी थर्ड में है गुजरात दिल्ली है, जो कि एसडीजी थर्ड है कि अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण। एसडीजी फोर है कि क्वालिटी जो एजुकेशन है केरल दिल्ली इसमें नंबर वन है। लक्ष्य फाइव जो कि इसमें देख सकते हैं एसडीजी फाइव में लैंगिक समानता नागालैंड लक्षद्वीप है। और एसडीजी सिक्स स्वच्छ जल और स्वच्छता, इसमें गोवा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। इसके अलावा अगर हम बात करें सातवें नंबर पे है सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा में आंध्र प्रदेश, असम, गोवा, हरियाणा, ये सब है स्थान देख सकते हैं। एसडीजी एट में सब बेकार और आर्थिक विकास में हिमाचल प्रदेश लद्दाख है। एसडीजी नाइन में उद्योग नवाचार और बुनियादी ढांचा में गोवा पुडुचेरी है। एसडीजी लक्ष्य टेन जो कि एसडीजी टेन में गोवा पुडुचेरी है। और ग्यारहवां में है महाराष्ट्र चंडीगढ़, जिसमें बोलते हैं एसडीजी इलेवन या लक्ष्य इलेवन जो कि सतत शहर और समुदाय। एसडीजी ट्वेल्व है कि उत्तरदायी और उपभोग और उत्पादन, इस श्रेणी में अगर देखा जाए तो इसमें जो है त्रिपुरा जम्मू कश्मीर है। एसडीजी थर्टीन में है जलवायु कार्रवाई, इसमें है सिक्किम तमिलनाडु चंडीगढ़ है। एसडीजी फोर्टीन मतलब जल के नीचे जीवन है जो कि पश्चिम बंगाल है। एसडीजी फिफ्टीन है झारखंड त्रिपुरा दादरा नगर हवेली और दमन और दीव है। और सबसे लास्ट है एसडीजी सिक्सटीन शांति न्याय और मजबूत संस्थाएं, इसमें गुजरात लद्दाख है। संविधान हत्या दिवस, देखिए संविधान के भारत के संविधान में उन असाधारण स्थितियों से निपटने के लिए प्रावधान किए गए जो देश और उसके किसी हिस्सों की शांति, सुरक्षा, स्थिरता और प्रशासन को खतरे में डाल सकती हैं। ऐसी स्थिति जैसे कि युद्ध, बाहरी आक्रमण, आंतरिक गड़बड़ी या सशस्त्र विद्रोह और वित्तीय संकट में संपूर्ण भारत और उसके किसी विभाग में आपातकाल इमरजेंसी लगाया जा सकता है। भारत के संविधान के भाग 18 में आपातकाल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किया गया जो कि आर्टिकल तीन सौ बासठ से लेकर 360 तक है। तीन सौ बावन आपको पता राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा से संबंधित है। अब तक टोटल देश भर में तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किया गया। पहली बार उन्नीस सौ बासठ में चाइना भारत के युद्ध हुआ था और उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ अड़सठ तक देश में आपातकाल घोषित किया गया था। दूसरी बार भारत पाकिस्तान युद्ध के मद्देनज़र उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था और इसी के दौरान ही आपातकाल की एक नई उद्घोषणा हुई थी। उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर आपातकाल की घोषणा किया गया था और उन्नीस सौ सतहत्तर में समाप्त कर दिया गया था दोनों ही आपातकाल। तो इस तरह टोटल तीन नेशनल इमरजेंसी लगी थी।
स्मरणीय पॉइंट यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने प्रतिवर्ष 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने का डिसीजन लिया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इनके द्वारा 11 जुलाई 2024 को एक अधिसूचना जारी की गई और 12 जुलाई 2024 को राज्य के राजपत्र में प्रकाशित किया गया। जारी अधिसूचना के अनुसार 25 जून 1975 को आपातकाल की घोषणा के पश्चात तत्कालीन केंद्र सरकार के द्वारा सत्ता का घोर दुरुपयोग किया गया और सत्ता के लोगों पर ज्यादतियों और अत्याचार किए गए। अतः उक्त आपातकाल की जो अवधि के दौरान सत्ता के घोर दुरुपयोग का सामना और संघर्ष करने वाले सभी लोगों को श्रद्धांजलि देने के लिए 25 जून को संविधान हत्या दिवस घोषित किया गया। इसके अलावा देख सकते हैं केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार विज्ञप्ति के अनुसार 25 जून 1975 को आपातकाल को लागू कर तत्कालीन केंद्र सरकार के द्वारा भारत के लोकतंत्र की आत्मा का गला घोटा गया और लाखों लोगों को अकारण जेल में डाल दिया गया। इस अवधि में तत्कालीन तानाशाही सरकार के लोगों को असंख्य यातनाएं दी गई और मीडिया की आवाज़ को भी दबा दिया गया। और इससे पहले भी 2024 उल्लेखनीय है कि इससे पूर्व 26 जून 2024 को अठारहवीं लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने के पश्चात ओम बिरला ने 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर के आपातकालीन की घोषणा पर एक निंदा प्रस्ताव को भी पेश किया था। इसमें दो मिनट का मौन रखा गया था। देश के नागरिकों का स्मरण करते हुए आपातकाल में सदन में रखा गया था। ओम बिरला ने भारत के इतिहास में 25 जून 1975 के दिन को काला अध्याय बताते हुए तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, जिसको कमिटेड ब्यूरोक्रेसी और कमिटेड जुडिशरी और के धारा को लोकतंत्र विरोधी रवैया करार दिया था। अब देखिए हैदराबाद मुक्ति दिवस के विषय में भारत सरकार ने 17 सितंबर 2000 17 सितंबर को प्रतिवर्ष हैदराबाद जो कि बोलते हैं हैदराबाद लिबरेशन डे के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधिसूचना के अनुसार इसको जारी किया गया 12 मार्च 2024 को। 12 मार्च 2024 को ही राज्य के जो राजपत्र में प्रकाशित किया गया और हैदराबाद को मुक्त कराने वाले शहीदों की याद में और युवाओं को मन में देशभक्ति की लौ जगाने के लिए 17 सितंबर 2000 17 सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की स्वतंत्रता प्राप्त होने के तेरह महीने बाद तक हैदराबाद को आज़ादी नहीं मिली और यह निजाम के शासन के अधीन था। और 17 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो नामक पुलिस कार्रवाई के बाद निजाम के शासन से मुक्त हो गया। तो ये दोनों ही ये समझे संविधान हत्या दिवस से आप क्वेश्चन लिख कर ले लीजिए, इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन एक या दो क्वेश्चन टकराएगा, हंड्रेड परसेंट लिख लीजिए। अब देखिए वैश्विक इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिखर सम्मेलन 2024 के विषय में। वैश्विक इंडिया शिखर सम्मेलन वैश्विक हितधारकों के लिए एक महत्वपूर्ण मंच के रूप में कार्य करता है, जिसके माध्यम से सहयोग और नवाचार कर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के भविष्य को आकार दे सकते हैं। एआई नवाचार में स्वयं को विश्व में अग्रणी देश के रूप में स्थापित करने की भारत की आकांक्षा के दृष्टिकोण वैश्विक इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया था।
स्मरणीय पॉइंट है कि भारत मंडपम नई दिल्ली में वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है और इस सम्मेलन का आयोजन केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय अश्विनी वैष्णव के ने वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 का उद्घाटन किया गया और इस शिखर सम्मेलन में कंप्यूटर क्षमता, आधारभूत model, data set, application development, future skill, startup वित्त पोषण और सुरक्षित जैसे क्षेत्रों में एआई के विकास को आगे बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित किया गया, जो इंडिया एआई मिशन के सात पिलरों के अनुरूप है। अब देखिए OECD organisation for economic cooperation and development और GPAI global partnership on artificial intelligence ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर एक एकीकृत साझेदारी की घोषणा किया है। इसमें देख सकते हैं मल्टी स्टेक होल्डर जिसे जून 2020 में लॉन्च किया गया है। जीपीआई एक संस्थापक सदस्यों में भारत भी शामिल है और जीपीआई का प्रमुख अध्यक्ष 2024 में भारत है, लीड चेयर है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रशंसा दिवस के रूप में देख सकते हैं 16 जुलाई को एआई प्रशंसा दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और एआई पर ऐतिहासिक जो प्रस्ताव हुआ है, यूएन जनरल असेंबली ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर एक ऐतिहासिक प्रस्ताव को एडॉप्ट किया इक्कीस मार्च 2024 को। प्रथम अवसर है कि जब महासभा ने किसी उभरते हुए क्षेत्र को विनियमित करने के लिए किसी प्रस्ताव को अंगीकृत किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा प्रायोजित 123 देशों के द्वारा सप्रायोजित इस प्रस्ताव को बिना किसी मतदान के सर्वसम्मति से अपनाया गया है और सभी एक सौ तिरानवे सदस्यों का समाधान समर्थन प्राप्त है इस प्रस्ताव पर। तो बहुत इंपॉर्टेंट। इसी पर देखिए इंडिया एआई मिशन के भी विषय में देख सकते हैं। एआई मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धिमत्ता को बुद्धिमान मशीनों, विशेष रूप से बुद्धिमान कंप्यूटर प्रोग्राम के निर्माण के विज्ञान और इंजीनियरिंग के रूप में परिभाषित किया गया है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता इस धारणा पर आधारित है कि मानव विचार की प्रक्रिया को मशीनीकृत किया जाएगा। कृत्रिम जो बुद्धिमत्ता है इसके अंतर्गत उन चीज़ों को कवर किया जाएगा जो कंप्यूटरों को मनुष्य की तरह व्यवहार करने में सक्षम बनाती हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इंडिया एआई मिशन को मंजूरी दिया है और इसमें टोटल परिव्यय दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर दशमलव नौ दो करोड़ रुपया है। अगले पाँच वर्षों के लिए किया गया है और इस मिशन को लॉन्च किया गया भारतीय एआई पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूती प्रदान करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। और इसको इंडिया डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के अंतर्गत India AI independent business division के द्वारा कार्यान्वित किया गया है। इसमें घटक देख सकते हैं, इंडियाई इंडिया एआई कंप्यूटर क्षमता। इस स्तंभ के माध्यम से एक उच्च स्तरीय विस्तार योग्य एआई कंप्यूटिंग पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण किया जाएगा, जो कि एआई भारत के एआई क्षेत्र में तेज़ी से बढ़ते हुए स्टार्टअप और अनुसंधान परितंत्र की मांगों को पूरा करेगा। साथ ही साथ देखिए एआई कंप्यूटिंग अवसंरचना सार्वजनिक निजी सहयोग के माध्यम से दस हज़ार से अधिक ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट तैयार करने या तैनात करने के लिए निर्मित की जाएगी। इंडिया एआई नवाचार के विषय में देख सकते हैं, इंडिया एआई डेटाबेस मंच के द्वारा विकसित किया जाएगा इसको। और देखिए इंडिया एप्लीकेशन डेवलपमेंट इनिशिएटिव होगा और साथ ही साथ इंडिया एआई फ्यूचर की स्किल, इंडिया एआई स्टार्टअप वित्त पोषण, कई सारे कैटेगरी में इसको, घटक में इसको डिवाइड किया गया है। अब हम लोग देखते हैं दूरसंचार अधिनियम 2023, बहुत इंपॉर्टेंट ये अधिनियम है। दूरसंचार अधिनियम 2023, द टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 18 दिसंबर 2023 को लोकसभा में पेश किया गया, जिसे 20 सितंबर दिसंबर 2023 को लोकसभा के द्वारा, 21 दिसंबर 2023 को राज्यसभा के द्वारा पारित किया गया और 24 दिसंबर 2023 को राष्ट्रपति की अनुमति के उपरांत यह अधिनियम विधेयक को अधिनियमित के रूप में ले लिया गया। इसमें देखिए कुछ प्रावधान है, इसमें देख सकते हैं 26 जून 2024 को तथा कुछ प्रावधान 5 जुलाई 2024 को ही लागू हो गए थे। इसको हम लोग देखेंगे। इसका उद्देश्य है कि दूरसंचार सेवाओं और दूरसंचार नेटवर्क के विस्तार, संचालन और स्पेक्ट्रम के आवंटन और इससे जुड़े हुए मामलों में संबंधित कानून को संशोधित और समेकित करना। केंद्र सरकार से पहले प्राधिकार प्राप्त करने की जरूरत होगी। पहला कि दूरसंचार सेवाएं प्रदान करना, दूरसंचार नेटवर्क की स्थापना करना, रेडियो उपकरण धारण करना। तो स्पेक्ट्रम की नीलामी के द्वारा आवंटित की जाएगी, स्पेक्ट्रम को नीलामी के द्वारा, और सिवाय निर्दिष्ट उपभोग को उपयोग को छोड़कर जहां इसे प्रशासनिक आधार पर आवंटित किया जाएगा। दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच संदेश या संदेशों की एक श्रेणी को कुछ आधारों पर इंटरसेप्ट, मॉनिटर या ब्लॉक किया जा सकता है। विज्ञान संदेशों जैसे निर्दिष्ट संदेश प्राप्त करने के लिए पूर्व सहमति, डू नॉट डिस्टर्ब और मालवेयर या निर्दिष्ट संदेशों को रिपोर्ट करने के लिए उपयोगकर्ताओं को एक व्यवस्था प्रदान करना है। ठीक है, तो इस तरह देख सकते हैं भारतीय तार अधिनियम अठारह सौ पचासी के तहत वंचित क्षेत्रों में दूरसंचार सेवाओं के लिए यूनिवर्सल सर्विस एप्लीकेशन फंड की स्थापना की गई है। इस फंड का नाम बदल गया हो गया है, दूरसंचार अधिनियम 2023 का नाम बदलकर digital Bharat Nidhi, digital India fund कर दिया गया है। ठीक है, और इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट में उद्देश्य तो आप जानते हैं, दूरसंचार अधिनियम 2023 की धारा चौबीस वन के तहत स्थापित डिजिटल भारत निधि के प्रबंधन और कार्यान्वयन को बेहतर करना। साथ ही साथ यह अधिनियम विभिन्न आपराधिक और सिविल अपराधों को निर्दिष्ट करता है। प्राधिकार प्राप्त किए बिना दूरसंचार सेवाओं प्रदान करना और दूरसंचार नेटवर्क और डेटा तक अनधिकृत पहुंच प्रदान करना। तीन वर्षों तक कैद होगी, दो करोड़ रुपए तक का जुर्माना होगा। ठीक है, इसके अलावा अगर हम लोग नेक्स्ट में देखेंगे दूरसंचार अधिनियम 2023 के अंतर्गत सख्त नियम किसी व्यक्ति के पास अधिकतम कितने सिम कार्ड हो सकते हैं इसे नियंत्रित भी किया जा सकता है, इसका भी दिया गया है। पूरे भारत में प्रति व्यक्ति नौ सिम कार्ड की सीमा निर्धारित की गई है। हालांकि जम्मू कश्मीर और असम पूर्वोत्तर लाइसेंस प्राप्त सेवाओं जैसे कुछ क्षेत्रों में यह सीमा घटाकर छः कर दी गई है। नेक्स्ट में देखिए लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम। सार्वजनिक परीक्षाओं के बढ़ते कदाचार के कारण उनके आयोजन में देरी तो होती ही है, साथ ही साथ परीक्षाएं रद्द भी हो रद्द भी घोषित कर दी जाती है, जिसमें लाखों युवाओं का भविष्य प्रतिकूल रूप से प्रभावित होता है। तो इसमें देखिए सार्वजनिक पर, पर, परीक्षाओं जो पब्लिक एग्जामिनेशन के संचालन में शामिल विभिन्न संस्थाओं के द्वारा अपनाए गए जो अनफेयर मीन्स या उनके द्वारा किए गए अपराधों को निपटने के लिए अभी तक कोई विशिष्ट कानून देश में अस्तित्व में नहीं आया था। हालांकि अब धीरे से अब धीरे धीरे इसमें बहुत सारा चीज़ें किया जा रहा है। तो 18 जून 2024 को भारत के 317 शहरों में राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, इनके द्वारा यूजीसी नेट का परीक्षा का आयोजन किया गया। इसमें कथित अनियमितताएं उजागर हुई और 19 जून 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने एक विज्ञप्ति के अनुसार इसको रद्द कर दिया। स्मरणीय पॉइंट यह है कि केंद्र सरकार के द्वारा लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2024 के प्रावधानों को लागू करने के लिए राजपथ के माध्यम से अधिसूचना को जारी किया गया है। लोक परीक्षा विधेयक 2024 5 फरवरी 2024 को लोकसभा में पेश किया गया। 6 फरवरी 2024 को लोकसभा से तथा 9 फरवरी 2024 को राज्यसभा से पारित होने के उपरांत इसे फरवरी दो हज़ार बारह फरवरी 2024 को राष्ट्रपति की मंजूरी प्राप्त हो गई। देख सकते हैं इसमें लोक परीक्षा अनुचित साधन अधिनियम निवारण अधिनियम जो कि 2024 का उद्देश्य है कि लोक परीक्षाओं में अनुचित साधनों के उपयोग को रोना रोकना है। इस तरह की चीज़ें इसमें हम देख सकते हैं। नेक्स्ट में कि इसमें कौन सा पेपर हो सकता है, संघ लोक सेवा आयोग, कर्मचारी एस एस सी हो गया, रेलवे भर्ती बोर्ड हो गया, राष्ट्रीय परीक्षा अभिकरण हो गया, बैंकिंग हो गया, केंद्र सरकार के मंत्रालय और विभाग और भर्ती के लिए उनके संबंध अधीनस्थ कार्यालयों से संबंधित हो गया। इस तरह का इसमें तीन से पाँच साल तक का कैद होगा, दस लाख तक रुपया का जुर्माना होगा। इसमें देखिए संज्ञेय अपराध, सभी जो अपराध होगा संज्ञेय और नॉन कंपाउंडेबल होंगे। इसमें बड़ी सजा निर्दिष्ट करता है और संगठित अपराध करने वाले व्यक्ति व्यक्ति समूह को पाँच वर्ष से लेकर दस लाख दस वर्ष तक की सजा और एक करोड़ रुपया तक का जुर्माना होगा। न्यूनतम जो डीएसपी या सहायक पुलिस आयुक्त, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस के रैंक वाले अधिकारी इसके अपराधों को जांच करेंगे। बिहार बिहार में विधानसभा के द्वारा बिहार लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण 2024 को पारित कर दिया गया। अब देखिए नालंदा विश्वविद्यालय परिसर का उद्घाटन हुआ, इसको भी हम लोग देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नालंदा के बाद हम देखेंगे स्मृति वन भूकंप, तो नालंदा को हम लोग इसको देखते हैं।
जय हिंद, welcome to study battle. देखिए हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करते हैं नालंदा विश्वविद्यालय परिसर का उद्घाटन। इसमें देखिए पाँचवीं शताब्दी ईस्वी में गुप्त वंश के संस्थापक, सॉरी संस्थापक नहीं, गुप्त वंश के कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा, जो कि बिहार में है, नालंदा महाविहार की स्थापना किया था। और उल्लेखनीय पॉइंट यह है कि यह यह एक बौद्ध विहार था जिसका विकास एक महान विश्वविद्यालय के रूप में हो गया। गुप्त शासकों के बाद कन्नौज के राजा हर्षवर्धन तथा पाल शासक आठवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी आदि ने इसका संरक्षण किया। बाद में तुर्कों के आक्रमण सहित अन्य विभिन्न कारणों से बारहवीं शताब्दी में या सदी में इस विश्वविद्यालय का पतन हो गया और इसकी स्मृति भी शेष रही। नालंदा विश्वविद्यालय के पतन के लगभग छह शताब्दियों के पश्चात इस स्थल की खोज सबसे पहले 1812 में स्कॉटिश सर्वेक्षणकर्ता फ्रांसिस बुकानन हैमिल्टन के द्वारा किया गया था और अठारह सौ इकसठ बासठ के दौरान अलेक्जेंडर कनिंघम ने आधिकारिक रूप से पहली बार एक प्राचीन विश्वविद्यालय के रूप में इसका पहचान किया था। मार्च 2006 में बिहार विधानमंडल के एक संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने नालंदा विश्वविद्यालय के रिवाइवल को प्रस्तावित किया था और इसके पुनर्स्थापना की मांग किया था। और इसके संबंध में 2006 में सिंगापुर की सरकार से और दो जनवरी 2007 में सेबू, जो कि फिलीपींस में आयोजित द्वितीय पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन के सदस्य देशों के नेताओं से भी सुझाव प्राप्त हुए थे। अक्टूबर 2009 में थाईलैंड में आयोजित चौथे पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में नवे नालंदा विश्वविद्यालय की पुनर्स्थापना का समर्थन किया गया और बिहार सरकार ने भी नालंदा विश्वविद्यालय की पुनर्स्थापना का विचार का समर्थन किया था। स्मरणीय पॉइंट यह है कि नालंदा जिले में स्थित जो राजगीर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल में ही उन्नीस जून 2024 को नालंदा विश्वविद्यालय परिसर का उद्घाटन किया और इसके अलावा इसको नालंदा विश्वविद्यालय अधिनियम 2010 के लागू होने के बाद आधुनिक नालंदा विश्वविद्यालय 25 नवंबर 2010 को अस्तित्व में आ गया था और इस विश्वविद्यालय ने नई दिल्ली स्थित अपने कार्य कार्यालय से कार्य करना प्रारंभ किया है। और इसका टोटल कैंपस देखा जाए राजगीर में 455 एकड़ भूमि प्रदान किया गया था। आधुनिक नालंदा विश्वविद्यालय का अस्थायी राजकीय परिसर जो कि प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के अवशेषों के निकट राजगीर में निर्मित किया गया। और साथ ही साथ इस विश्वविद्यालय की परिकल्पना भारत और पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन के सदस्य देशों के बीच एक ज्वाइंट कोलैबोरेशन के रूप में किया गया था। इसके बाद देखिए नालंदा परिसर के उद्घाटन समारोह में सत्रह देश के मिशन प्रमुख जो सहित कुछ प्रतिष्ठित जो लोग थे, खासतौर से अतिथि लोग शामिल हुए थे। इसमें सत्रह नया नया नालंदा विश्वविद्यालय एक गैर राज्य, नॉन स्टेट, गैर लाभकारी, नॉन प्रॉफिट स्वशाही स्वशासी जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है। इसके अलावा देखा जाए 2010 की से नालंदा विश्वविद्यालय को राष्ट्रीय महत्व का एक संस्थान घोषित किया गया है और भारत के राष्ट्रपति इस विश्वविद्यालय के कुलाध्यक्ष होंगे। ठीक है, तो आई होप इतना क्लियर हो गया। इसके अलावा अगर हम लोग थोड़ा सा और पॉइंट को देखें तो वर्तमान में इसके कुलाध्यक्ष राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है। डॉक्टर अरविंद पनगाड़िया इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति हैं। प्रोफेसर अभय कुमार सिंह नालंदा विश्वविद्यालय के अंतरिम कुलपति हैं। अब देखते हैं स्मृति वन भूकंप संग्रहालय विश्व के सर्वाधिक खूबसूरत संग्रहालयों की सूची में शामिल हुआ है। भुज स्थित स्मृति वन भूकंप संग्रहालय इस क्षेत्र में आए विनाशकारी भूकंप में अपनी जान गंवाने वाले लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करता है। और उल्लेखनीय पॉइंट यह है कि 26 जनवरी 2001 को गुजरात में एक भीषण भूकंप की घटना दर्ज हुई। रिक्टर स्केल पर इस भूकंप का परिणाम 7.9 दर्ज किया गया और इसका जो एपिसेंटर भुज में ही था। लगभग बारह हज़ार नौ सौ बत्तीस लोगों की मृत्यु हो गई और लगभग पंद्रह दशमलव दो तीन लाख लोग प्रभावित हुए थे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें स्मरणीय पॉइंट ये है कि तेरह जून 2024 को पिक्स वर्सेल के तहत वर्ष 2024 के लिए विश्व का सबसे सर्वाधिक खूबसूरत संग्रहालयों की सूची जारी की गई। यह पहला अवसर था जब विश्व के सर्वाधिक खूबसूरत संग्रहालयों की सूची जो जारी की गई थी। इसमें देखा जाए तो सात नव संचालित या नवीकरण की प्रक्रिया के बाद पुनः संचालन करने का वाले संग्रहालयों को शामिल किया गया था। इसमें देखिए विजेता के रूप में 2024 के विश्व के सबसे खूबसूरत संग्रहालयों में ए फोर आर्ट म्यूजियम जो कि चेंगदू चाइना में है, गीजा में जो ग्रैंड इजिप्शियन जो कि मिस्र में है, भुज का स्मृति वन भूकंप संग्रहालय भी शामिल किया गया जो कि भारत में है। इसके अलावा देखिए सिमोस आर्ट म्यूजियम ओटाके जापान में का है, इस तरह आप देख सकते हैं। भुज स्थित जो गुजरात स्थित जो स्मृति वन भूकंप संग्रहालय को यूनेस्को के द्वारा प्रतिष्ठित पिक्स वर्सेल अवार्ड के लिए अल्पकृत अल्पसूचीबद्ध किया गया है। यह पहला ऐसा संग्रहालय भारत का जिसे अवार्ड के लिए चयनित किया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्मृति वन भूकंप स्मारक और संग्रहालय का उद्घाटन किया था 2022 में और अब तक का भारत में सबसे बड़ा स्मारक और संग्रहालय है। ठीक है, चार सत्तर एकड़ से अधिक के बृहद क्षेत्र में विस्तृत है। 300 वर्षों से अधिक पुराने भुजिया किले के साथ भी क्षेत्र साझा करता है। विश्व का सबसे बड़ा मियावाकी वन स्मृति वन भूकंप स्मारक में स्थित है। 4.5 लाख से अधिक पेड़ हैं इसमें। अब देखिए पिक्स वर्सेल के विषय में देखा जाए तो पिक्स वर्सेल को विश्व वास्तुकला और डिजाइन अवार्ड के रूप में जाना जाता है। 2015 से प्रतिवर्ष यूनेस्को के द्वारा घोषित प्रिक्स वर्सेल वस्तुतः जो कि वास्तुशिल्प प्रतियोगिता की एक श्रृंखला है जो विश्व भर में बेहतरीन समकालीन परियोजनाओं पर प्रकाश डालती है। अब देखिए मोदी सरकार 3.0 के विषय में टोटल आई होप आप लोग को क्लियर ही होगा, लेकिन थोड़ा सा हम लोग इसमें डिस्कशन कर लेते हैं चुनाव के परिदृश्य में। देखिए अठारहवीं लोकसभा के पाँच सौ तिरालीस सदस्यों के चुनाव हेतु निर्वाचन हुआ। सात चरणों की प्रक्रिया के तहत उन्नीस अप्रैल 2024 से लेकर एक जून 2024 तक मतदान संपन्न की घोषणा किया गया। बिहार, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश सभी सहित सभी सात राज्यों में सात चरणों में मतदान संपन्न हुआ। और इसके अलावा देखिए, यह संसदीय चुनाव भारत के चुनावी इतिहास में दूसरा सबसे लंबा मतदान अभ्यास रहा। प्रथम आम चुनाव अब तक के सबसे लंबी अवधि का चुनाव था, जो कि अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर फरवरी उन्नीस सौ बावन के मध्य चार महीने की अवधि में आयोजित किया गया था। वर्ष 1980 के आम चुनाव में मतदान केवल चार दिनों की अवधि में संपन्न हुआ था। अब तक का सबसे कम अवधि का मतदान कार्यक्रम था चार दिनों की वर्ष 1980 के आम चुनाव में। तो बहुत ही ऐतिहासिक रहा, लेकिन इस बार का बहुत ही लंबा रहा। 2024 के आम चुनाव में 96.88 करोड़ मतदाता मतदान के लिए पंजीकृत थे और विश्व का सबसे बड़ा निर्वाचक मंडल है, largest electoral in the world. आम चुनाव 2024 की अगर देखा जाए तो पहली बार अखिल भारतीय स्तर पर पचासी वर्ष से अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिक और 40 परसेंट की मानक दिव्यांगता वाले लोगों के लिए घर से मतदान करने की सुविधा प्रदान की गई। और यह एक ऐतिहासिक कदम के तहत ग्रेट निकोबार की संपूर्ण जन जनजाति है ने पहली बार आम चुनाव में 2024 में मतदान किया। ठीक है, इसके अलावा देखा जाए तो दिव्यांग मतदाताओं को अपने मताधिकार का प्रयोग करने हेतु प्रेरित करने के लिए अर्जुन पुरस्कार विजेता और पैरा तीरंदाज शीतल देवी को ECI election commission of India national icon नियुक्त किया गया था। देखिए नेक्स्ट देखते हैं, इसमें स्मरणीय पॉइंट है कि 2024 में सभी चरणों के कुल मिलाकर मतदान केंद्रों पर 65.79 परसेंटेज मतदान दर्ज किया गया और यह आंकड़ा सकल मतदाता मतदान को इंगित नहीं करता क्योंकि इसमें डाक मतों को शामिल नहीं किया गया है। और 6 जून 2024 को जारी आंकड़े के अनुसार सभी राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में लक्षद्वीप में सर्वाधिक 84.16 मतदान दर्ज किया गया। बिहार में सबसे कम 56.19 मतदान, उत्तर प्रदेश में 56.92। वहीं पर देख सकते हैं संसदीय निर्वाचन हेतु आम चुनाव 2024 में सभी सात चरणों के मतदान हेतु इसकी मतगणना 4 जून 2024 को संपन्न हुआ। इस दिन स्टॉक मार्केट आपको पता है बहुत ज़्यादा नीचे गिरा हुआ था। और उल्लेखनीय पॉइंट है कि गुजरात स्थित सूरत जो लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के मुकेश कुमार चंद्रकांत दलाल निर्विरोध विजयी घोषित किए गए थे। तो बीजेपी की जो सीटें हैं 240 सीटें जीतकर सबसे बड़े दल के रूप में उभर कर सामने आई और वहीं पर राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस निन्यानवे सीटें और समाजवादी पार्टी 37 सीटें जीतकर तीसरे स्थान पर थी। ठीक है, तो इसमें देख सकते हैं 240 बीजेपी, 90 जो कि 99 है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, समाजवादी 37, एआईटीएमसी उनतीस, डीएमके 22, टीडीपी 16 और जनता दल यूनाइटेड 12 है। ठीक है, देखिए वर्तमान लोकसभा में जो स्टार मार्क है इसमें तो राहुल गांधी दो सीटों पर लड़े थे, तो एक सीट उनको छोड़ना ही था, तो रायबरेली को उन्होंने चुना है और वायनाड को छोड़ा है, तो इसमें अभी चुनाव होगा।
और ये सीटें रिक्त हैं। लोकसभा निर्वाचन के इतिहास में समाजवादी पार्टी ने वर्ष 2024 में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और सबसे ज़्यादा सबसे अच्छा परफॉर्मेंस समाजवादी पार्टी ने किया इस बार का, मतलब कि एक तरह से छोटी पार्टी होकर। और देखा जाए तो सबसे ज़्यादा मत से जीतने वाला प्रत्याशी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के धुबरी के क्षेत्र के असम में 10 लाख वोटों से जीते हैं और शिवराज सिंह चौहान भी आठ लाख इक्कीस हज़ार वोट से विदिशा से, सी आर पाटिल बीजेपी के नवसारी गुजरात से साढ़े सात सात लाख तिहत्तर हज़ार वोटों से जीते हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें अठारहवीं, देखिए उपयुक्त सूची के निर्माण में इंदौर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के परिणाम को शामिल नहीं किया गया है, क्योंकि यहाँ यह चुनाव में विजयी उम्मीदवार के बाद सबसे ज़्यादा मत नोटा को प्राप्त हुआ था। ठीक है, अठारहवीं लोकसभा सबसे युवा सांसद के विषय में देखा जाए तो पुष्पेंद्र सरोज के सबसे कम उम्र के युवा सांसद बने हैं। प्रयागराज अठारहवीं लोकसभा में सबसे कम आयु के सांसद मात्र पच्चीस वर्ष। इनका जन्म एक मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। दो हज़ार चौबीस में कौशाम्बी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से सांसद निर्वाचित हुए हैं और समाजवादी पार्टी से स्थान रखते हैं। वहीं भी सबसे युवा महिला में महिला में भी प्रिया सरोज हैं, जो कि ये भी समाजवादी पार्टी से हैं, सबसे कम उम्र की महिला है, जो कि पच्चीस वर्ष की अठारहवीं लोकसभा में सबसे कम आयु की महिला सांसद हैं। इनका जन्म भी तेईस नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे को हुआ था। मछली शहर संसदीय निर्वाचन क्षेत्र उत्तर प्रदेश से सांसद निर्वाचित हुई, समाजवादी पार्टी से भी संबंध रखती हैं। लोकसभा निर्वाचन 2024 में कुल मिलाकर चौहत्तर महिलाएं सांसद के रूप में निर्वाचित हुई और 2019 के आम चुनाव में कुल मिलाकर अठहत्तर महिलाएं विजयी हुई थी। इसके अलावा देख सकते हैं सात जून 2024 को नई दिल्ली में एनडीए संसदीय दल की बैठक संपन्न हुई। इस बैठक के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सर्वसम्मति से एनडीए संसदीय दल का नेता चुना गया और राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक समारोह में नरेंद्र मोदी जी ने लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं और पंडित जवाहरलाल नेहरू के पश्चात तीसरा कार्यकाल के लिए यह पद ग्रहण करने वाले मोदी श्री मोदी जी दूसरे व्यक्ति हैं। और प्रधानमंत्री के अतिरिक्त तीस कैबिनेट मिनिस्टर और पाँच अतिरिक्त मंत्री जो स्वतंत्र प्रभाव और इसके अलावा छत्तीस राज्य मंत्री ने भी शपथ ग्रहण किया। तो I hope clear हो गया होगा। इसके अलावा अगर हम देखें विशेष अतिथि कौन से थे, रानिल विक्रमसिंघे श्रीलंका के तत्कालीन राष्ट्रपति थे, डॉक्टर मोहम्मद मुइजू जो कि मालदीव के राष्ट्रपति, शेख हसीना थी, प्रवीण कुमार जगन्नाथ जो कि मॉरिशस के प्रधानमंत्री, पुष्प कमल दहल प्रचंड नेपाल के तत्कालीन प्रधानमंत्री, शेरिंग तोबगे जो कि भूटान के प्रधानमंत्री और अहमद अफीक सेशल्स के उपराष्ट्रपति थे। अब देखिए चार राज्यों में भी विधानसभा चुनाव के भी इसके साथ ही चार राज्यों में विधानसभा चुनाव भी हुआ, जिसमें से आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा और सिक्किम था। और आंध्र प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अगर देखा जाए तो यहाँ भी उलटफेर देखने को मिला है। आंध्र प्रदेश विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के कुल सदस्यों की संख्या एक सौ पचहत्तर थी, उनतीस एस सी के लिए, सात एस टी के लिए आरक्षित थी, थी ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं, इसके चुनाव परिणाम को देख सकते हैं। इसमें भी बीजेपी इसमें देखेंगे हम लोग 175 में जो चुनाव हुआ था 13 मई को इसका काउंटिंग हुआ था। इसमें 4 जून को इसका काउंटिंग हुआ और 13 मई को इसका एक ही चरण में संपन्न हुआ चुनाव। टीडीपी, बीजेपी और जनसेना पार्टी, इसके अलावा एनडीए के गठबंधन को भारी जीत मिली थी। युवजन श्रमिक रयातु कांग्रेस पार्टी को करारी हार मिली थी। ठीक है, सत्तारूढ़ जो पार्टी थी युवजन श्रमिक रयाथु कांग्रेस पार्टी, और इसको विपक्ष का दर्जा भी प्राप्त करने में असमर्थ रही। वहीं पे चंद्रबाबू नायडू ने भी आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। साथ ही साथ लोकप्रिय अभिनेता और जनसेना पार्टी के संस्थापक पवन कल्याण को आंध्र प्रदेश के उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। वहीं पर अपने चार दशक से अधिक के राजनीतिक व कैरियर के दौरान श्री नायडू ने चौथी बार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का पद ग्रहण किया। वहीं पर उड़ीसा विधानसभा 2024 के चुनाव के विषय में अगर देखा जाए तो सोलहवीं विधानसभा का कार्यकाल 25 जून 2019 से लेकर 24 जून 2024 तक निर्धारित किया गया है। तो इसमें आपने देख लिया कौन से कितनी सीटें उड़ीसा में। उड़ीसा में भी बहुत बड़ा उलटफेर देखने को मिला। एक सौ सैंतालीस सीटों में अगर देखा जाए तो इस बार बीजेपी को ने अठहत्तर सीटें जीतकर सामान्य बहुमत हासिल किया है और बीजू जनता दल और उसके नेता नवीन पटनायक ने 24 वर्ष लंबे समय का शासन का अंत हो गया। और इसके अलावा उड़ीसा में आयोजित एक समारोह में मोहन चरण मांझी ने राज्य के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं। वहीं पर उप मुख्यमंत्री कनक वर्धन देव सिंह हैं और साथ ही साथ प्रावती परिदा को उप मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया है। ठीक है, बीजेपी ने पहली बार विधानसभा चुनाव में अपने दम पर बहुमत हासिल कर सरकार का गठन किया। अरुणाचल प्रदेश में अगर देखा जाए टोटल सीटों की संख्या साठ है, लेकिन उनसठ सीटें एसटी के लिए और आरक्षित है उनसठ सीटें, और पचास विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों हेतु चुनाव एक ही चरण में उन्नीस अप्रैल 2024 को संपन्न हुआ। और शेष दस निर्वाचन क्षेत्र में विजयी बीजेपी जो कि निर्विरोध विजयी घोषित किया गया। और अगर इसमें देखा जाए तो 2 जून 2024 को घोषित चुनाव परिणाम के अनुसार 60 सदस्यीय अरुणाचल प्रदेश विधानसभा में कुल मिलाकर छियालीस सीटें जीतकर बीजेपी ने बहुमत प्राप्त किया। बीजेपी नेता पेमा खांडू ने लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया। वहीं पर उप मुख्यमंत्री हैं चौना मीन उप मुख्यमंत्री के रूप में। अब देखिए सिक्किम विधानसभा 2024 के, इसका भी देखिए तीन जून 2019 से लेकर दो जून 2024 तक निर्धारित था। और सिक्किम में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या टोटल थर्टी टू है, जो कि एक अपवाद स्वरूप है। मिनिमम छत्तीस होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे थर्टी टू है। और इसमें अगर देखा जाए तो प्रेम सिंह तमांग, जो कि इनकी जो पार्टी का नाम है सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा, लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए हिमालयी राज्य सिक्किम में सत्ता प्राप्त करने में सफल रही। प्रेम सिंह तमांग ने गंगटोक में आयोजित एक समारोह में लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए सिक्किम के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। अब देखते हैं धार्मिक अल्पसंख्यकों की हिस्सेदारी और एक अंतर्देशीय विश्लेषण 1950 से लेकर 2015 तक के विषय में। सात मई 2024 को प्रधानमंत्री के एक आर्थिक सलाहकार परिषद economic advisory council to the prime minister द्वारा एक अध्ययन प्रकाशित किया गया। इसके अध्ययन को धार्मिक अल्पसंख्यकों की हिस्सेदारी एक अंतर्देशीय विश्लेषण के नाम से प्रकाशित किया गया। इस रिपोर्ट में विश्व भर में अल्पसंख्यकों की स्थिति प्रकाशित किया गया और इसमें एक विस्तृत अंतर्देशीय विश्लेषण प्रस्तुत किया गया। अल्पसंख्यकों की स्थिति को पैंसठ वर्ष की अवधि में 1950 से लेकर 2015 के किसी देश की जनसंख्या में उनकी बदलती हिस्सेदारी के पदों में मापा गया। इस रिपोर्ट में उन्हें एक सौ सड़सठ देशों पर ध्यान केंद्रित किया गया, जिसमें से 1950 में बहुसंख्यक धार्मिक जनसंख्या की कुल जनसंख्या के हिस्सेदारी 50 परसेंट से अधिक थी। स्मरणीय पॉइंट है कि 1950 से वर्ष 2015 के मध्य भारत में कुल जनसंख्या में हिंदुओं की हिस्सेदारी 7.82 परसेंटेज की कमी दर्ज की गई, जबकि कुल जनसंख्या में मुसलमान, ईसाई और सिखों की हिस्सेदारी बढ़ी है। 1950 में भारत में बहुसंख्यक हिंदू समुदाय की हिस्सेदारी कुल जनसंख्या में जहां 84.68 परसेंटेज थी, वही यह घटकर 2015 में 78.06 परसेंटेज हो गई। इसके अलावा देखिए, वर्ष भारत में वर्ष 1950 में कुल जनसंख्या में मुस्लिम आबादी का हिस्सा 9.84 परसेंटेज था, जो 2015 में बढ़कर चौदह दशमलव जीरो नौ परसेंटेज हो गई। यह बढ़ोतरी भारत में मुस्लिम आबादी की हिस्सेदारी में वर्ष 1950 से वर्ष 2015 के मध्य 43.15 परसेंटेज की वृद्धि को प्रदर्शित करता है। भारत में ईसाई आबादी का हिस्सा 2.24 परसेंटेज से बढ़कर 2.36 परसेंटेज हो गया है। यह वर्ष 1950 से वर्ष 2015 के मध्य 5.38 परसेंटेज की वृद्धि को दर्शाता है। भारत में सिख आबादी का हिस्सा 1950 में 1.24 परसेंटेज से बढ़कर 2015 में 1.85 परसेंटेज हो गया है, जो कि सिख आबादी में इसी अवधि के दौरान 6.58 परसेंटेज वृद्धि को प्रदर्शित करता है। 1950 से वर्ष 2015 की अवधि के दौरान भारत में बौद्ध जनसंख्या में भी वृद्धि दर्ज की गई। वर्ष 1950 में कुल जनसंख्या में इनकी हिस्सेदारी 0.05 परसेंटेज थी, जो 2015 में बढ़कर 0.81 परसेंटेज हो गई। अब देखते हैं नेक्स्ट में पाँच गैर मुस्लिम देशों में से म्यांमार, भारत, नेपाल में बहुसंख्यक धार्मिक संप्रदाय की हिस्सेदारी में गिरावट देखी गई, जबकि भूटान और श्रीलंका में इसकी हिस्सेदारी में वृद्धि देखी गई है। अब देखिए नागरिकता संशोधन अधिनियम या नियम 2024 के विषय में देखते हैं। 2019 में धार्मिक उत्पीड़न या ऐसे उत्पीड़न के डर के कारण भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से पलायन कर भारत आए जो अल्पसंख्यक समुदाय, जिसमें से हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, पारसी, ईसाई शामिल थे, इनको भारत की नागरिकता प्रदान करने के लिए दिसंबर 2019 में नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को संसद में पेश किया गया और इसके तहत नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन का प्रावधान किया था। और 11 दिसंबर 2019 को संसद के द्वारा यह विधेयक पारित हुआ और उस समय के जो राष्ट्रपति डॉक्टर रामनाथ कोविंद के द्वारा 12 दिसंबर 2019 को साइन करके इस विधेयक को स्वीकृति प्रदान की गई और यह विधेयक नागरिक संशोधन अधिनियम 2019 के नाम से जाना गया।
और केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा घोषणा किया गया कि 10 जनवरी 2020 से यह अधिनियम लागू हो जाएगा, परंतु नियमों के अभाव में यह अधिनियम अधिसूचित नहीं किया जा सका। हाँ, इसके अलावा अगर हम बात करें, गृह मंत्रालय ने 11 मार्च 2024 को नागरिकता संशोधन नियम 2024 को राजपथ के माध्यम से अधिसूचित, जो वर्ष 2019 में संसद के द्वारा पारित नागरिकता अधिनियम 2019 के कार्यान्वयन को सक्षम करेगा। अब इसमें जानते हैं कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से आए जो हजारों हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई को प्रवासियों का लाभ होगा और 31 दिसंबर 2014 तक भारत में प्रवेश कर चुके और भारत की नागरिकता चाहते हैं, उनके लिए था। वहीं पर भारतीय नागरिकता के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए आवेदकों को अपने मूल देश, धर्म, भारत में प्रवेश की तारीख और संविधान के आठवीं अनुसूची में निर्दिष्ट भाषाओं में से एक भारतीय भाषा का ज्ञान साबित करना होगा उनको। इसके अलावा इसके अलावा देखिए नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे और भी चीज़ों को। दिव्यांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना के विषय में दिव्यांग मल्टीपर्पज हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट एक जल विद्युत सह बाढ़ नियंत्रण सह बाढ़ नियंत्रण स्कीम है। इस योजना का क्षमता जो कि 2880 मेगावाट है। इस परियोजना का निर्माण अरुणाचल प्रदेश के निचली दिबांग घाटी जिले में स्थित मुनलू मुननी जो गांव के निकट किया जाएगा। इस परियोजना का निर्माण दिबांग नदी पर किया जाएगा, जिसका उद्गम 5000 मीटर से अधिक की ऊंचाई पर तिब्बत सीमा के निकट हिमालय के बर्फ से ढके दक्षिणी भाग से होता है। 9 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना की आधारशिला रखी और एनएचपीसी लिमिटेड के द्वारा इस परियोजना का विकास किया गया है और इकतीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए के अधिक लागत से इसको निर्मित किया जाएगा। दो सौ अठहत्तर मीटर ऊंचे बांध का निर्माण प्रस्तावित है, जो भारत का सबसे ऊंचा कंक्रीट भारत का सबसे ऊंचा कंक्रीट ग्रेविटी बांध होगा। इस बांध का निर्माण रोलर कंपैक्टेड कंक्रीट तकनीकी से किया जाएगा और यह विश्व का सबसे ऊंचा आरसीसी बांध होगा। इस बात का अगर विषय में देखा जाए तो अपने लक्ष्य चरम पर एक महीने में पाँच लाख क्यूबिक मीटर से अधिक जल का संग्रहण करना और ऐसा करने वाला यह विश्व का पहला बांध होगा। ठीक है, 2032 में इसका प्रस्तावित है इसकी तैनाती। दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजनाओं से उत्पन्न विद्युत उत्पादन होगी और साथ ही साथ यह परियोजना बाढ़ नियंत्रण में भी सहायक होगी और प्रतिवर्ष ग्यारह हजार दो सौ तेईस मिलियन यूनिट जल विद्युत उत्पादन होगा। इस परियोजना से स्वच्छ और हरित ऊर्जा प्राप्त होगी, जिसे उत्तरी ग्रिड को घोषित किया जाएगा। यह पर, परियोजना अरुणाचल प्रदेश के विकास के लिए 12 परसेंट मुफ्त बिजली प्रदान करेगी। साथ ही साथ स्थानीय क्षेत्र विकास निधि के लिए अतिरिक्त एक परसेंट विद्युत प्रदान करेगी। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट में अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट है कि सिद्रापोंग जल विद्युत स्टेशन भारत का सबसे पुराना जल विद्युत स्टेशन है और इसको अठारह सौ में तैनात किया गया था और पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा संचालित जल विद्युत संयंत्र अगर देखा जाए तो चीन स्थित थ्री गॉर्जेस संयंत्र है, जिसकी क्षमता बाईस दशमलव पाँच गीगावाट है। बहुत बड़ी बात है। अब देखिए, सेला सुरंग राष्ट्र को निर्मित किया गया। हाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नौ फरवरी दो हज़ार उन्नीस को सेला सुरंग की आधारशिला रखी है और इसका निर्माण एक अप्रैल 2019 को प्रारंभ हुआ और दुर्गम क्षेत्र और प्रतिकूल मौसमी परिस्थितियों की चुनौतियों को पार करते हुए यह सुरंग मात्र पाँच वर्षों की अवधि में बनकर तैयार हो गया। और नरेंद्र मोदी जी ने अरुणाचल प्रदेश में आभासी माध्यम से सेला सुरंग परियोजना को समर्पित किया राष्ट्र को और इसको B R O border road organisation के प्रोजेक्ट के वर्तक के अंतर्गत किया गया। इसकी टोटल अगर देखा जाए ऊंचाई तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पर बनाया गया इसको। यह अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश के असम में स्थित तेजपुर को और अरुणाचल प्रदेश के तवांग को जोड़ने वाली सड़क है। ठीक है, आई होप क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें, सेला सुरंग सेला दर्रे की हिम रेखा से काफ़ी नीचे बनाई गई है और जिससे बर्फ को बिना हटाए सभी मौसमों में सुगमतापूर्वक यात्रा संभव हो सकेगी। इसका देखिए, असम को अरुणाचल प्रदेश से जोड़ने वाली बालीपारा चारद्वार तवांग बी सिटी सड़क पर समुद्र तल से लगभग तेरह हज़ार सात सौ फीट तेरह हज़ार सात सौ फीट की ऊंचाई पर सेला दर्रा भी स्थित है, जो कि अपने जोखिम भरे और दुर्गम मार्ग के लिए जाना जाता है। इसके बाद देखिए, इस सुरंग का निर्माण न्यू ऑस्ट्रियन टनलिंग विधि के द्वारा किया गया है और विश्व की सबसे लंबी द्विलेन सुरंग सड़क सुरंग है। ठीक है, आई होप क्लियर हो गया। इससे समय का बचत होगा और हर मौसम में कनेक्टिविटी बना रहेगा। सेला सुरंग के विषय में देख सकते हैं, भारत का सबसे ऊंची सुरंग है। इंटरनेशनल बुक ऑफ ऑनर जो कि सात मई 2024 को इंग्लैंड के द्वारा तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित सेला सुरंग को भारत के सबसे ऊंची सुरंग के रूप में मान्यता दिया गया है। इससे पहले ये वाला जो सुरंग बना है ये भी तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पर ही है सेला सुरंग। और इसमें देख सकते हैं ब्रांगसा पुल को भी मान्यता प्राप्त है। ये भी आठ मई 2024 को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड के लंदन के द्वारा लद्दाख स्थित ब्रांगसा पुल को विश्व के सबसे ऊंचे मल्टी स्पैन पुल के रूप में मान्यता प्रदान की गई है। यह पुल श्योक नदी पर निर्मित है। चौदह हज़ार नौ सौ फीट की ऊंचाई पर इस पुल का निर्माण किया गया है। एक सौ चौहत्तर दिनों में निर्मित यह पुल लद्दाख में भारतीय थल सेना को परिचालन और लॉजिस्टिक कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। अब देखते हैं शौर्य की प्रतिमूर्ति के विषय में। तो देखिए, इसमें लाचित बरफुकन, लाचित बरफुकन जो कि 24 नवंबर 1622 और मृत्यु 25 अप्रैल 1672 असम के अहोम साम्राज्य की शाही सेना के जनरल थे। लाचित बरफुकन और उनकी सेना ने मुगलों को पराजित किया था और औरंगजेब के नेतृत्व में मुगलों की लगातार बढ़ती महत्वाकांक्षाओं पर रोक लगाने में सफलता प्राप्त किया था। लाचित बरफुकन ने सोलह सौ इकहत्तर में लड़े गए सराई घाट के युद्ध में असमिया सैनिकों को प्रेरित किया, जिसके फलस्वरूप इस युद्ध में मुगलों को करारी हार का सामना करना पड़ा था। देश में वर्ष 2022 को लाचित बरफुकन के चार सौवीं जयंती के रूप में मनाया गया। सरायघाट के युद्ध में लाचित बरफुकन की वीरता और असमिया सेना की विजय के स्मरण के में असम और राज्य स्तर पर प्रतिवर्ष 24 नवंबर को लाचित दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इसमें स्मरणीय पॉइंट है कि नरेंद्र मोदी जी ने जोरघाट जो असम में लाचित बरफुकन की कांस्य प्रतिमा जो कि ब्रांच स्टेट स्टेचू को या स्टेचू को अनावरण किया, जो कि चौरासी फीट की ऊंचाई है, इकतालीस फीट ऊंचे एक मंच आसन के ऊपर स्थित है और इसकी कुल ऊंचाई 125 फीट है और ये विश्व में लाचित बरफुकन की सबसे ऊंची प्रतिमा है। और उल्लेखनीय पॉइंट यह है कि इस प्रतिमा को शौर्य की प्रतिमूर्ति का नाम दिया गया है। इसको भी राम सुतार ने इसका शिल्पकार किया है। इसके बाद देखिए एकात्मता की मूर्ति भी आप जानते हैं, शिवराज सिंह चौहान जो कि मध्य प्रदेश के उस समय के मुख्यमंत्री थे, इकतीस इक्कीस सितंबर 2023 को एकात्मकता जो कि बोलते हैं स्टेचू ऑफ वननेस का अनावरण किया था, जो कि आदि गुरु शंकराचार्य की एक विशाल प्रतिमा है। खंडवा जिले की पुराना तहसील के अंतर्गत ओंकारेश्वर में मंधाता पर्वत पर स्थापित किया गया। 108 फीट इसकी ऊंचाई है और चौबीस फीट चौवन फीट ऊंचे एक आसन के ऊपर इसको रखा गया है। अब देखिए स्टेचू ऑफ सोशल जस्टिस के विषय में देख सकते हैं। विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में स्टेचू ऑफ सोशल जस्टिस का अनावरण किया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की कांस्य प्रतिमा है और इसकी ऊंचाई 125 फीट है, इक्यासी फीट ऊंचे एक मंच आसन के ऊपर स्थित है। ठीक है, और यह विश्व में डॉक्टर अंबेडकर जी की सबसे ऊंची प्रतिमा है। टोटल हाइट 125 फीट है। I hope clear हो गया हो। वहीं पर दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा हैदराबाद में भी स्थित है, जो कि 175 फीट है, जिसकी प्रतिमा की ऊंचाई 125 फीट प्लस आधार की ऊंचाई 50 फीट है। ठीक है, तो इस तरह आप देख सकते हैं। और अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट में संसदीय विशेषाधिकार पर ऐतिहासिक निर्णय, नोट फॉर वोट मामला है। तो इसमें देखिए संसदीय विशेषाधिकार वे विशेष अधिकार है जो संसद के एक अनिवार्य के अंग के रूप में संसद के प्रत्येक सदस्य सदन को सामूहिक रूप से और प्रत्येक सदन के सदस्यों को व्यक्तिगत रूप से प्राप्त हैं। इन अधिकारों के बिना वे अपने कर्तव्यों का निर्वहन क्षमतापूर्वक और प्रभावी रूप से नहीं कर सकते हैं, जो अन्य निकायों अथवा व्यक्तियों को प्राप्त अधिकारों से कहीं अधिक है। संविधान के अनुच्छेद 105 और एक सौ चौरानवे में संसद, राज्य विधानमंडल के सदस्यों और उनके सदनों सदस्यों तथा समितियों की शक्ति, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों का उल्लेख किया गया है। स्मरणीय पॉइंट यह है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली सात सदस्य सात न्यायाधीशों की पीठ ने सीता सोरेन बनाम भारत संघवाद की सुनवाई करते हुए 4 मार्च 2024 को उन्नीस सौ अंठानवे के पी वी नरसिम्हा राव बनाम राज्य मामले में पांच न्यायाधीशों के द्वारा बहुमत के आधार पर दिए गए फैसलों को सर्वसम्मति से खारिज कर दिया है। उच्चतम न्यायालय के इस फैसले के उपरांत संसद और विधानमंडल के सदस्यों को भाषण या वोट के लिए रिश्वत लेने के मामले में संसदीय विशेषाधिकार के तहत प्रतिष्ठा नहीं प्राप्त होगी।
वहीं देखिए साथ ही साथ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के तहत रिश्वत लेने के मामले में संसद और विधानमंडल सदस्यों के खिलाफ कानून प्रवर्तन एजेंसियों के द्वारा जांच और मुकदमा शुरू करने का मार्ग प्रशस्त हो गया है। इसमें देख सकते हैं ऐतिहासिक निर्णय लेने वाले या देने वाले खंडपीठ के साथ सदस्य justice D Y Chandrachud, justice S M Bopanna, justice M S Sundresh, justice P S Narasimha और जस्टिस जे बी पारदीवाला, वहीं पर जस्टिस संजय कुमार, जस्टिस मनोज मिश्रा। चार मार्च 2024 को उच्चतम न्यायालय ने संसदीय विशेषाधिकार के संदर्भ में एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया, जिसमें पी वी नरसिम्हा राव बनाम राज्य मामले में सुनाए गए अपने फैसलों को पलटते हुए उच्चतम न्यायालय ने निर्णित किया कि संसद सदस्य, सांसद और विधानमंडल सदस्य विधायक संसद में वोट देने या भाषण देने के लिए रिश्वत देने पर विशेषाधिकार के तहत अभियोजन से छूट का दावा नहीं कर सकते हैं। ज्ञात ज्ञातव्य यह है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे के पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ वाले पी वी नरसिम्हा राव बनाम राज्य आदि मामलों को पुनर्विचार के लिए सितंबर 2023 में सात न्यायाधीशों को पीठ को सौंप दिया गया है। तो इसको आप देख लीजिए। अब देखते हैं पीएम सूर्य घर। जय हिंद, welcome to study battle. देखिए इसमें हम देखते हैं जो राष्ट्रीय घटनाक्रम है, इसमें देखते हैं पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना भी बहुत ही अभी प्रधानमंत्री जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। देखिए इसमें देखिए ग्लासगो यूके में आयोजित संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनके द्वारा की गई घोषणा के अनुरूप नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय 2030 तक 500 गीगावाट नॉन फॉसिल बेस्ड विद्युत उत्पादन क्षमता करने की दिशा में कार्यरत है। अंतर्राष्ट्रीय जो नवीकरणीय ऊर्जा एजेंसी है, इनके द्वारा नवीकरणीय क्षमता संख्यांकित 2023 नामक रिपोर्ट के अनुसार भारत नवीकरणीय ऊर्जा स्थापित क्षमता के संदर्भ में विश्व में चौथे स्थान पर है, जो कि पवन ऊर्जा क्षमता में भारत विश्व में चौथे स्थान पर, वहीं पर सौर ऊर्जा में पाँचवें स्थान पर। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कदम रहा है प्रधानमंत्री जी का। और नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में पीएम सूर्य घर बिजली मुफ्त बिजली योजना को मंजूरी प्रदान किया गया है 2024 में उनतीस फरवरी को, और यह लॉन्च भी किया गया तेरह फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री जी के द्वारा। यह केंद्रीय क्षेत्र की योजना है और देश के एक करोड़ घरों की छतों पर सौर ऊर्जा का स्थापना का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना से देश के एक करोड़ परिवार प्रत्येक माह 300 यूनिट तक बिजली निःशुल्क प्राप्त कर सकते हैं। इसके तहत साथ ही साथ इसमें पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए तक निर्धारित किया गया। दो किलोवाट क्षमता तक सौर ऊर्जा प्रणालियों के लिए उस प्रणाली की लागत की सिक्सटी परसेंट राशि जो कि केंद्रीय वित्तीय सहायता के माध्यम से दिया जाएगा, जबकि दो से तीन किलोवाट के मध्य जो क्षमता वाली सौर ऊर्जा प्रणालियों के लिए उस प्रणाली की अतिरिक्त लागत की चालीस परसेंट सब्सिडी के रूप में प्रदान की गई। वहीं पर तीन किलोवाट तक की क्षमता तक सौर ऊर्जा प्रणाली स्थापना के लिए प्रणालियों के लिए स्थापना के लिए केंद्रीय वित्तीय सहायता दी जाएगी। और देश के प्रत्येक जिलों में एक आदर्श गांव आदर्श सौर गांव विकसित किया जाएगा, जो ग्रामीण क्षेत्रों में छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना हेतु अनुकरणीय उदाहरण के रूप में कार्य करेगा। और इसके अलावा अगर हम देखा जाए, देश के प्रत्येक जिले में एक आदर्श गांव बहुत इंपॉर्टेंट कदम है। और अपने क्षेत्रों में रूफटॉप सौर प्रणालियों की स्थापना को प्रोत्साहित करने के लिए स्थानीय शहरी निकाय और पंचायती राज संस्थानों को विभिन्न प्रोत्साहनों के माध्यम से लाभान्वित किया जाएगा। ये योजना नवीकरणीय ऊर्जा सेवा कंपनी, जो कि RESCO renewable energy service company आधारित मॉडलों के लिए भुगतान संबंधी सुरक्षा हेतु एक गठन प्रदान करेगी। और रूफटॉप सौर प्रणाली से प्राप्त निःशुल्क बिजली अधिशेष बिजली वितरण कंपनियों को बेचने से परिवारों को प्रतिवर्ष पंद्रह हज़ार से लेकर अट्ठारह हज़ार तक का बचत होगी। बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और साथ ही साथ तीस किलोवाट की सौर क्षमता की वृद्धि भी होगी और इसमें पच्चीस वर्षीय जीवन काल के लिए 720 मिलियन टन CO2 के बराबर उत्सर्जन में कटौती भी होगी। इसके बाद देखिए बोइंग सुकन्या कार्यक्रम के विषय में हाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बोइंग सुकन्या कार्यक्रम को लॉन्च किया है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य यही था कि भारतीय विमान क्षेत्र में महिलाओं का सशक्तिकरण का करना, ठीक है, और अधिक से अधिक बालिकाओं को प्रवेश को सुगम बनाना। और यह देखिए स्मरणीय पॉइंट यह है कि यह कार्यक्रम देश भर की जो बालिकाएं हैं, महिलाओं हों, उनके लिए स्टेम जो कि साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स जैसे क्षेत्रों में महत्वपूर्ण कौशल को सीखने का अवसर प्रदान किया जाएगा। साथ ही साथ इसके तहत उन्हें विमानन क्षेत्र में नौकरी हेतु प्रशिक्षण भी प्रदान किया जाएगा। इस कार्यक्रम के तहत महिलाओं के लिए 150 नियोजित संस्थानों पर स्टेम प्रयोगशाला निर्मित की जाएगी, जो स्टेम क्षेत्र में कैरियर बनाने के लिए रुचि को जागृत करेगी। अब देखिए बी I E T C को देखते हैं। हाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बेंगलुरु कर्नाटक में Boeing India engineering and technology centre के एक आधुनिक परिसर जो कैंपस का उद्घाटन किया है। इसमें सोलह हज़ार करोड़ रुपए के निवेश से तिरालीस एकड़ क्षेत्र में निर्मित किया जाएगा। यह बोइंग के द्वारा अमेरिका के बाहर इस प्रकार का सबसे बड़ा निवेश है। साथ ही साथ यह अमेरिका के बाहर बोइंग की सबसे बड़ी एरोस्पेस इंजीनियरिंग सुविधा है। और इम्पोर्टेंट पॉइंट यह है कि फरवरी 2023 में प्रधानमंत्री ने तुमकुरु कर्नाटक में एच ए एल हेलीकॉप्टर विनिर्माण संयंत्र को राष्ट्र को समर्पित किया है। यह एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर विनिर्माण सुविधा है। वहीं हम देख सकते हैं स्वाति पोर्टल के विषय में 11 फरवरी 2024 को विमान में विज्ञान में महिलाओं और बालिकाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में स्थित इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी में स्वाति नामक पोर्टल को लॉन्च किया है। स्वाति का पूरा नेम है साइंस फॉर वुमेन और टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन। स्टेम के विषय में हम जानते हैं, यह भारत में अपने तरह का पहला पोर्टल जो पोर्टल पूर्णतः संवाददातात्मक डेटाबेस है। ठीक है, अब देखते हैं चुनावी बांड असंवैधानिक चुनावी बांड योजना जो कि असंवैधानिक, इसको डिस्कस करेंगे। 2 जनवरी दो हज़ार अठारह सौ अठारह को केंद्रीय वित्त मंत्रालय के आर्थिक कार्य विभाग के द्वारा आरबीआई जो अधिनियम है उन्नीस सौ चौंतीस की धारा 31 के उपखंड थर्ड के तहत चुनावी बांड योजना 2018 इलेक्ट्रोल बॉन्ड स्कीम 2018 को जारी किया गया है, अधिसूचित किया गया। इसके माध्यम से केंद्र सरकार का उद्देश्य देश में जितनी भी पॉलिटिकल फंडिंग की व्यवस्था में पारदर्शिता लाना था। केंद्र सरकार का मत था कि चुनावी बांड के माध्यम से चुनाव के दौरान राजनीतिक दलों को किए जाने वाले वित्त पोषण में काले धन के प्रयोग पर रोक लगा जा सकेगी। 15 फरवरी 2024 को उच्चतम न्यायालय की एक पाँच सदस्यीय संवैधानिक पीठ ने चुनावी बांड योजना को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया है। साथ ही साथ इस योजना को रद्द किए जाने का भी निर्णय दिया गया है। तो इसमें देख सकते हैं उच्चतम न्यायालय के पाँच सदस्यीय संविधान पीठ ने यह निर्णय दिया कि उसमें भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति संजीव खन्ना, न्यायमूर्ति भूषण रामकृष्ण गवई, वहीं पर न्यायमूर्ति जे बी परदीवाला, वहीं पर न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा शामिल थे। उच्चतम न्यायालय ने अपने निर्णय में रेखांकित किया कि चुनावी बांड योजना राजनीतिक दलों के वित्त पोषण से संबंधित सूचना को गोपनीय रखने के माध्यम से संविधान के अनुच्छेद 19 के 1 के उपखंड 1 के अंतर्गत मतदाताओं के सूचना के अधिकार का उल्लंघन करती है। न्यायालय ने चुनावी बांड को जारी करने पर रोक लगा दी है। उच्चतम न्यायालय ने अपने निर्णय में चुनावी बांड योजना के साथ साथ लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस सी उपखंड वन, वित्त अधिनियम 2017 की धारा एक सौ सैंतीस के द्वारा संशोधित है। कंपनी अधिनियम 2013 की धारा एक सौ बयासी उपखंड थर्ड, वित्त अधिनियम 2017 की धारा एक सौ चौवन के द्वारा संशोधित और आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा थर्टीन ए उपखंड बी, वित्त अधिनियम 2017 की धारा 11 के द्वारा संशोधित को भी असंवैधानिक घोषित करते हुए रद्द कर दिया गया है। इसमें अगर हम देखा जाए तो उच्चतम न्यायालय के अनुसार कंपनी अधिनियम 2013 की धारा एक सौ बयासी के उपखंड वन के संशोधन के माध्यम से राजनीतिक दलों को असीमित कारपोरेट वित्त पोषण की अनुमति प्रदान करना वहीं पर संविधान के अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन करता है। इसके अलावा देखिए उच्चतम न्यायालय ने अपने निर्णय इस निर्णय को पूर्ण रूप से प्रभावी बनाने के लिए चुनावी बांडों के जारीकर्ता बैंक तथा भारतीय स्टेट बैंक को 12 अप्रैल 2019 से अब तक खरीदे गए चुनावी बांडों को विवरण भारत निर्वाचन आयोग के सक्षम समक्ष प्रस्तुत करने का निर्देश किया है। ठीक है, तो इसमें यही है कि अभी आपको पता है कि टोटल कितना चंदा हुआ। भारतीय राज भारतीय जनता पार्टी को छः हज़ार साठ दशमलव पाँच वन करोड़, ए I T M C को सोलह सौ करोड़ लगभग, और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को चौदह सौ इक्कीस करोड़, बी आर एस को बारह सौ चौदह करोड़, भारतीय राष्ट्र समिति, वहीं पर बीजू जनता दल को सात सौ पचपन करोड़ रुपया मिला। वहीं पर देख सकते हैं जो कंपनियां, शीर्ष कंपनियां तेरह सौ अड़सठ कंपनी दी है, फ्यूचर गेमिंग कंपनी तेरह सौ अड़सठ करोड़ रुपया दिया है, मेगा इंजीनियरिंग दिया है नौ सौ छाछठ, quick supply chain private limited चार सौ दस करोड़ रुपये, वेदांता ने चार सौ करोड़ और हल्दिया एनर्जी लिमिटेड ने तीन सौ सतहत्तर करोड़ दिया है। चुनावी बांड एक ऐसा बांड है जो वचन पत्र के रूप में जारी किया जाता था। यह धारक के लिए एक बैंकिंग उपकरण होता था। इस पर खरीदने वाले या प्राप्तकर्ता का नाम नहीं लिखा होता था। चुनावी बांड को किसी भी व्यक्ति के द्वारा खरीदा जा सकता था जो कि भारत का नागरिक हो। ठीक है, इसमें एक हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, एक लाख रुपये, दस लाख रुपये और एक करोड़ रुपये मूल्य वर्ग में जारी किए जाते थे। ये बांड जारी करने की तिथि से पंद्रह दिनों की अवधि तक वैलिड होते थे, ठीक है। और पंद्रह दिनों के भीतर बांड को न भुनाने पर उसे प्राधिकृत बैंक के द्वारा प्रधानमंत्री राहत कोष में जमा कर दिया जाता था। ये बांड अप्रतिदेय होते थे और चुनावी बांड को केवल एलिजिबल राजनीतिक दल के द्वारा ही भुनाया जा सकता है, ठीक है। तो इसको आप देख सकते हैं। इसके अलावा देख सकते हैं भारत रत्न 2024 के विषय में। हाल में भारत रत्न देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान आपको पता है, जो मानवीय उद्यम में किसी क्षेत्र में असाधारण योगदान हेतु प्रदान किया गया है। भारत रत्न सम्मान की परंपरा वर्ष उन्नीस सौ चौवन में शुरू की गई थी। अब तक कुल तिरपन लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है और इसमें देख सकते हैं जिसमें से 48 पुरुष हैं और पाँच महिलाएं शामिल हैं। तो देख सकते हैं इसमें जो चार व्यक्ति निम्नवत है, कर्पूरी ठाकुर हैं, Chaudhary Charan Singh, P V Narasimha Rao, M S Swaminathan हैं। इकतीस मार्च 2024 को राष्ट्रपति ने लाल कृष्ण आडवाणी को नई दिल्ली स्थित उनके आवास पर एक औपचारिक समारोह में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इसके अलावा चार अन्य विभूतियों को जो मरणोपरांत भारत रत्न सम्मानित दिया गया है। इसमें से देख सकते हैं पी वी नरसिम्हा राव को दिया गया है, साथ ही साथ चौधरी चरण सिंह को दिया गया, उनके पौत्र जयंत चौधरी ने ग्रहण किया, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन और उनका सुपुत्री डॉक्टर नित्या राव ने किया था। कर्पूरी ठाकुर की ओर से भारत रत्न उनके सुपुत्र रामनाथ ठाकुर ने ग्रहण किया था। कर्पूरी ठाकुर के विषय में देख सकते हैं, यह एक तरह से स्वतंत्र स्वतंत्रता सेनानी थे, राजनीतिक और शिक्षक भी थे, जननायक के नाम से इनको जानते थे कर्पूरी ठाकुर को, और बिहार के दो बार मुख्यमंत्री के रूप में रहे। पिछड़े वर्ग जो कि बैकवर्ड क्लास के लिए आरक्षण लागू करने के लिए इनको याद किया जाता है। और कर्पूरी ठाकुर के नेतृत्व वाली तत्कालीन बिहार सरकार ने उन्नीस सौ अठहत्तर में मुंगेरी लाल आयोग की रिपोर्ट में सिफारिश के आधार पर सिफारिश के आधार पर राज्य में सर्वप्रथम पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण को लागू किया है। इसके अलावा देख सकते हैं कर्पूरी ठाकुर के नाम पर जननायक कर्पूरी ठाकुर विधि महाविद्यालय बक्सर बिहार में स्थित है। इन्हीं के नाम पर जननायक एक्सप्रेस भी चलता है। लाल कृष्ण आडवाणी ये भी जानते हैं भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक है वो एक, और 2004 तक इन्होंने 2002 से 2004 तक उप प्रधानमंत्री रहे और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में भी काम किए। चौधरी चरण सिंह के विषय में हम जानते हैं, प्रधानमंत्री भारत के रह चुके हैं और दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद को भी शपथ दिए और भारतीय लोक दल नामक एक पार्टी की स्थापना भी किया था। उत्तर प्रदेश में भूमि सुधारों के मुख्य वास्तुकार रहे। पी वी नरसिम्हा राव आप जानते हैं भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं और भारत के प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण करने के बाद इनके नेतृत्व में तत्कालीन केंद्र सरकार ने व्यापक जो आर्थिक अस्थिरीकरण की नीति को अपनाई और कई भी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म की शुरुआत किया और इनको फादर ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म के रूप में भी जानते हैं। डॉक्टर एम स्वामीनाथन के विषय में आप जानते हैं, एक कृषि वैज्ञानिक थे जिन्हें भारत में ग्रीन रिवोल्यूशन पर उनके कार्य के लिए जाना जाता है। उन्हें भारत में हरित क्रांति के जनक फादर ऑफ ग्रीन रिवोल्यूशन के रूप में इनको संदर्भित किया गया। टाइम मैगजीन ने उन्हें बीसवीं सदी के बीस सबसे प्रभावशाली एशियाई लोगों में से एक के रूप में इनको सम्मानित किया गया है। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में चेन्नई में doctor M S Swaminathan research foundation की भी स्थापना की गई थी। अब देखेंगे हम लोग को डॉल्फिन के विषय में। डॉल्फिन, राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध केंद्र का उद्घाटन किया गया है। नदी डॉल्फिन पूरी तरह से जलीय स्तनधारियों का समूह है जो विशेष रूप से मीठे पानी या खारे पानी में पाई जाती है। वर्तमान में विश्व में नदी डॉल्फिन की छह जीवित प्रजातियां हैं जो कि विश्व में प्रमुख नदी तंत्रों में पाई जाती हैं, जिसमें से अमेजन डॉल्फिन हो गया, सिंधु नदी डॉल्फिन हो गया, गंगा नदी डॉल्फिन, इरावदी नदी, इरावदी डॉल्फिन, तुकजू नदी डॉल्फिन, यांगजे फिनलेस पोरपोइज डॉल्फिन शामिल है। विश्व की सातवीं नदी डॉल्फिन प्रजाति जिसे बैजी या चीन नदी डॉल्फिन कहा जाता है 2006 में ही विलुप्त हो गई थी। स्मरणीय पॉइंट है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध केंद्र का उद्घाटन किया। यह पटना में स्थित है और यह एशिया में अपनी तरह का पहला केंद्र है भारत के साथ साथ। और राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध केंद्र का लक्ष्य यही है कि डॉल्फिन अनुसंधान के लिए एक व्यापक सुविधा के रूप में निर्माण करना या कार्य करना। और इसके अलावा देख सकते हैं साथ ही साथ विभिन्न कारकों जैसे डॉल्फिन की भोजन संबंधी आदतों, बदलते पर्यावरण में उनकी अनुकूलता का भी अध्ययन किया जाएगा। नदी डॉल्फिन के संरक्षण के लिए वैश्विक घोषणा के विषय में देख सकते हैं। 24 अक्टूबर 2023 को एशिया और दक्षिण अमेरिका में कुल 11 देशों ने विश्व की नदी डॉल्फिन की छह जीवित प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए कोलंबिया की राजधानी बगोटा में एक ऐतिहासिक समझौते पर भी हस्ताक्षर किया है। Global declaration for river dolphin by 2013 के हस्ताक्षरकर्ता ग्यारह देश हैं, जिसमें से आप देख सकते हैं Bangladesh, Bolivia, Brazil, Cambodia, Bharat, Colombia, Ecuador, Nepal, Pakistan, Peru और वेनेजुएला। बहुत इंपॉर्टेंट, भारत में राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को। अब देखिए सुदर्शन सेतु का उद्घाटन किया गया, इसके विषय में देखते हैं। सुदर्शन सेतु देखिए देवभूमि द्वारका गुजरात में कच्छ की खाड़ी के दक्षिणी क्षेत्र में स्थित एक जिला है। इस जिले में स्थित द्वारका नगर हिंदुओं के चार पवित्र स्थलों में से एक है, जिनमें से चार धाम में पहला धाम है बद्रीनाथ उत्तराखंड में है, द्वारका द्वारकाधीश मंदिर गुजरात, तीसरा है पुरी जगन्नाथ में और पांचवा रामेश्वरम तमिलनाडु को कहा जाता है। देवभूमि द्वारका में स्थित बेट द्वारका एक छोटा द्वीप है। यह द्वीप लगभग नौ किलोमीटर लंबा और दशमलव पाँच से लेकर दो किलोमीटर चौड़ा है। अभी तक इस द्वीप का तक केवल नौ छोटी नौकाओं के द्वारा ही पहुंचा जा सकता है, जो बेट द्वारका और ओखा के नौका टर्मिनल के मध्य नियमित रूप से संचालित होती हैं। अब देखिए स्मरणीय पॉइंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सुदर्शन सेतु का उद्घाटन किया और यह सेतु ओखा मुख्य भूमि को बेट द्वारका द्वीप से जोड़ता है। सात अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस सेतु की आधारशिला रखी। सुदर्शन सेतु की कुल लंबाई लगभग 2.32 किलोमीटर है, जिसमें से 900 मीटर लंबा भाग केबल के सहारे टिका हुआ है।
फोर लेन वाली संरचना के रूप में डिजाइन किया गया। अब देखिए प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सहयोजना के विषय में देखिए हाल में ही केंद्रीय जो वर्तमान में केंद्रीय मत्स्य पालन पशुपालन डेयरी मंत्रालय के द्वारा जो कि प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का कार्यान्वयन किया जा रहा है। यह योजना मछुआरों के कल्याण सहित मत्स्य पालन क्षेत्र के समग्र जो ओवरऑल विकास के लिए बीस हज़ार पचास करोड़ रुपए अनुमानित निवेश से कार्यान्वित किया जा रहा है। ठीक है, यह सबसे बड़ा मत्स्य पालन के क्षेत्र में सबसे बड़ा निवेश होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और मत्स्य पालन का जो ब्लू रिवोल्यूशन के नाम से जानते हैं, पाँच वर्ष की अवधि के लिए इसको किया जा रहा है। और स्मरणीय पॉइंट यह है कि केंद्र सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सहयोजना को मंजूरी दी गई है। ठीक है, और केंद्रीय मंत्री राजीव रंजन सिंह के द्वारा इस योजना का शुभारंभ किया गया है। ठीक है, अब देखते हैं उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आर्टिकल चौवालीस में है। भारत के संविधान के भाग चार राज्य के डीपी डीपीएसपी जो कि राज्य के नीति निदेशक तत्व के आर्टिकल चौवालीस में भारतीयों के लिए एक समान नागरिक संहिता का स्पष्ट उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद चौवालीस के अनुसार राज्य भारत के समस्त राज्य क्षेत्रों में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक सिविल संहिता प्राप्त करने का प्रयास करेगा। समान नागरिक संहिता का अर्थ भारत में रहने वाले प्रत्येक नागरिक, चाहे वह किसी भी धर्म जाति का हो, इसके लिए समान कानून होगा। स्पष्ट यह है कि समान नागरिक संहिता एक देश एक कानून की अवधारणा पर आधारित होगा। स्मरणीय पॉइंट यह है कि सात फरवरी 2024 को उत्तराखंड विधानसभा के द्वारा समान नागरिक संहिता विधेयक को पारित किया गया है। यह विधेयक समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 शीर्षक से विधानसभा में प्रस्तुत किया गया था। इस प्रकार उत्तराखंड समान नागरिक संहिता विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। 11 मार्च 2024 को भारत के संविधान के अनुच्छेद 201 के अधीन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 विधेयक को स्वीकृति प्रदान किया है। ठीक है, तो I hope clear हो गया होगा। यह उत्तराखंड का अधिनियम संख्या तीन वर्ष 2024 के रूप में 12 मार्च 2024 को अधिसूचित के द्वारा प्रकाशित कर दिया गया। तो I hope clear हो गया, संपूर्ण उत्तराखंड राज्य पर इसका विस्तार है। और भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छियासठ के उपखंड 25 सह पठित अनुच्छेद 342 के अंतर्गत निर्धारित किसी भी अनुसूचित जनजाति के सदस्यों पर इस संहिता में अंतर्विष्ट कोई प्रावधान लागू नहीं होगा। अब देखिए श्री राम जन्मभूमि मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह, ये तो आप जानते ही हैं। अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर के निर्माण के लिए भारत सरकार के द्वारा श्री राम जन्मभूमि क्षेत्र न्यास की स्थापना की गई थी। और इसमें अगर देखा जाए तो पाँच फरवरी 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लोकसभा में इस न्याय के गठन की भी घोषणा किया था। स्मरणीय पॉइंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि में भगवान श्री राम के बाल रूप विग्रह की विधिपूर्वक प्राण प्रतिष्ठा किया। और इस दौरान उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, आरएसएस के सह संचालक डॉक्टर मोहन भागवत और श्री राम जन्मभूमि के तीर्थ क्षेत्र के अध्यक्ष महंत नित्य गोपाल दास उपस्थित रहे थे।
और इसके इसमें देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में मुख्य यजमान बनने से पूर्व 11 दिनों के विशेष यम नियम का कठोरता से पालन किया। इसमें से 11 दिनों के व्रत अनुष्ठान के दौरान प्रधानमंत्री ने श्री कालाराम मंदिर, पंचवटी धाम, पवित्र त्रिपायर श्री स्वामी रामास्वामी मंदिर, वीरभद्र मंदिर, लेपाक्षी, श्री रंगनाथ स्वामी, श्री रंग रंगम तमिलनाडु, तो इस तरह के जितने भी मंदिरियाँ हैं, मंदिर हैं, गुरुवायूर मंदिर केरल, ठीक है, धनुषकोडी तमिलनाडु जैसे स्थानों की यात्रा किया, जो किसी न किसी रूप से भगवान श्री राम से संबंधित है। अब देखते हैं श्री रामलला की प्रतिमा के विषय में। श्री राम जन्मभूमि मंदिर के गर्भगृह में श्री रामलला की जो प्रतिमा है 18 जनवरी 2024 को स्थापित किया गया और इसका प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 को संपन्न हुई। जो प्रतिमा है कर्नाटक से लाया गया था 2.5 अरब वर्ष पूर्व कृष्णशिला पत्थर जो काले ग्रेनाइट का प्रयोग किया गया है, इसका वजन 200 किलोग्राम है और मूर्ति की ऊंचाई लगभग two four point two five feet है। और इस प्रतिमा में पाँच वर्ष की आयु के श्री रामलला को खड़ी मुद्रा में दर्शाया गया है और कमल के फूल के आकार के आधार पर इसको दर्शाया गया है। और इस प्रतिमा के दोनों तरफ भगवान विष्णु के दस निम्न अवतारों को दर्शाया गया है, जिसमें से मत्स्य, कूर्म, वराह, नृसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध, कल्कि, इस तरह से आप देख सकते हैं। अब देखिए श्री रामलला की इस प्रतिमा के मूर्तिकार कर्नाटक के अरुण योगीराज हैं और श्री रामलला की प्रतिमा को बालक राम नाम दिया गया है। अब देखते हैं श्री राम जन्मभूमि मंदिर विशेषताएं के विषय में देखते हैं। अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर का निर्माण परंपरागत नागर शैली में किया जा रहा है, जो कि मंदिर की लंबाई 380 फीट है, चौड़ाई 250 फीट, ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट है। यह मंदिर तीन मंजिला होगा और प्रत्येक मंजिल की ऊंचाई 20 फीट होगी, ठीक है। और कुल तीन सौ बानवे खंभे हैं और चौवालीस द्वार होंगे। मंदिर के मुख्य गर्भगृह में श्री राम श्री राम की बाल रूप प्रतिमा प्रथम तल पर श्री राम दरबार होगा। मंदिर में पांच मंडप होंगे जो कि निम्नवत है: नृत्य मंडप, रंग मंडप, सभा मंडप, प्रार्थना मंडप और कीर्तन मंडप। पांचों मंडपों को पार करने के बाद ही श्री ही श्रद्धालु गर्भगृह में पहुंचेंगे। और मंदिरों के चारों ओर आयताकार परकोटा होगा जिसकी लंबाई 732 मीटर और चौड़ाई 14 फीट होगी। इसके अलावा अगर हम बात देखें, मंदिर के समीप पौराणिक काल का सीताकूप विद्यमान रहेगा, इसको आप देखते हैं। लोहे का प्रयोग नहीं किया गया इसमें। इस मंदिर के निर्माण के लिए पत्थर, लकड़ी, पीतल सहित सभी सामग्रियां देश के अलग अलग हिस्सों से जुटाई गई है। गुलाबी रंग का जो बलुआ पत्थर राजस्थान से लाया गया है, टीक की लकड़ी महाराष्ट्र से, तेलंगाना व कर्नाटक से ग्रेनाइट का पत्थर, ब्रासवेयर उत्तर प्रदेश से, वहीं पर बयालीस घंटियों तमिलनाडु से ले आई गई हैं घंटियाँ। हस्तशिल्प वाले लकड़ी के दरवाजे हैदराबाद तेलंगाना से, ठीक है, इस तरह आप देख सकते हैं। और श्री राम जन्मभूमि की एक अनूठी विशेषता इनका सूर्य तिलक तंत्र है।
इसको इस तरह डिजाइन किया गया कि प्रत्येक वर्ष श्री राम नवमी के दिन 12 बजे लगभग 6 मिनट के लिए सूर्य की किरणें श्री राम लाला की मूर्ति के माथे पर पड़ेगी। ठीक है, और इस हेतु गियर बॉक्स और परावर्तक दर्पणों लेंस को इस प्रकार व्यवस्थित किया गया है कि मंदिरों के शिखर के निकट तीसरी मंजिल से सूर्य की किरणों को गर्भगृह तक लाया जाएगा। इसके अलावा देख सकते हैं और भारतीय भौगोलिक खगोल भौतिकी संस्थान बंगलुरु ने सूर्यपथ और प्रकाशिकीय पर ऑप्टिक्स पर तकनीकी सहायता प्रदान किया है। ठीक है, इसके देखिए विभिन्न राज्यों के वाद्य यंत्रों की मंगल ध्वनि। उत्तर प्रदेश का जो वाद्य यंत्र है पखावज बांसुरी, कर्नाटका का बीड़ा, पंजाब का अलगोजा, महाराष्ट्र का सुंदरी, उड़ीसा का मर्दुल, मध्य प्रदेश का संतूर। तो उत्तर प्रदेश सबसे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसके अलावा देखिए दिल्ली का शहनाई, राजस्थान का रावण हत्ता देख सकते हैं, उत्तराखंड का हुड़का और बिहार का पखावज। अटल बिहारी वाजपेयी शिवडी न्हावा शेवा अटल सेतु के विषय में देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का दृष्टिकोण देश की शहरी परिवहन जो अर्बन ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और कनेक्टिविटी को मजबूत करने या बनाने के माध्यम से नागरिकों को आवाजाही को सुगम बनाना और उसमें सुधार लाना है। प्रधानमंत्री के इस दृष्टिकोण के अनुरूप मुंबई हांस हार्बर लिंक का निर्माण किया गया है और एस टी एम एल नामक अटल बिहारी वाजपेयी शिवडी न्हावा सेवा अटल सेतु के रूप में किया गया है। स्मरणीय पॉइंट है कि नरेंद्र मोदी जी ने अटल बिहारी वाजपेयी शिवडी न्हावा सेवा अटल सेतु का उद्घाटन किया है 12 जनवरी 2024 को और सबसे लंबा सेतु है, सबसे लंबा समुद्री सेतु है, बारह बारहवां सबसे लंबे सेतु भी है यह विश्व का, इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। सिक्स लेन वाला सेतु है और नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में प्रयुक्त होने वाली सामग्री का प्रयोग हेतु इस सेतु के निर्माण में किया गया है। डिजास्टर रेजिस्टेंट है सेतु जिस पर भूकंप, हाई टाइड्स और चक्रवात का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो यात्रा है लगभग दो घंटे का समय लगता था, उसको पंद्रह मिनट में तय किया जाएगा। अब देखते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के विषय में। 11 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के परिणाम घोषित किए हैं। इसमें से 2023 में इसके विषय में आपने देखा, 2024 को भी आपने देखा ही, तो अब इसको हमारे हिसाब से I hope छोड़ देना ही बेटर रहेगा, क्योंकि आपने जस्ट इसको देखा था, लेटेस्ट तो लेटेस्ट देखेंगे। ठीक है, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं इसमें। हाँ, सबसे स्वच्छ शहर इंदौर, सातवीं बार भारत का इंदौर शहर मध्य प्रदेश का।
इसको घोषित किया गया है और सूरत गुजरात को भी प्रथम रैंक दिया गया है। ठीक है, तो इसके अलावा देख सकते हैं एक लाख से कम जनसंख्या में सासवड़ है और शीर्ष पाँच राज्यों में महाराष्ट्र नंबर वन है, मध्य प्रदेश सेकंड नंबर पर। गंगानगर में वाराणसी उत्तर प्रदेश नंबर वन है, सेकंड प्रयागराज उत्तर प्रदेश है। ठीक है, तो आई होप क्लियर हो गया होगा। इस श्रेणी में अब गाजियाबाद को देख सकते हैं अड़तीसवां नंबर है, अलीगढ़ को चौवालीसवां है, वहीं वाराणसी को इकतालीसवां नंबर दिया गया है एक लाख से अधिक जनसंख्या की श्रेणी में। और चंडीगढ़ को सर्वश्रेष्ठ सफाई मित्र सुरक्षित शहर घोषित किया गया है। नोएडा को फाइव स्टार शहर के रूप में घोषित किया गया है। अब देखते हैं अनुच्छेद 370 पर सर्वोच्च न्यायालय का ऐतिहासिक निर्णय के विषय में देख सकते हैं। तो इसमें अगर हम लोग देखेंगे तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर का विशेष राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है। इसमें अगर हम लोग देखें तो अनुच्छेद 370 वर्ष उन्नीस सौ उनचास में इसे अस्थायी प्रावधान के रूप में संविधान में जोड़ा गया था। और इसके अलावा इसमें नेक्स्ट पॉइंट है कि 370 के तहत भारत की संसद जम्मू कश्मीर के संसद में केवल सीमित विषयों पर ही कानून बना सकती थी। अनुच्छेद 370 के तहत भारतीय संविधान के अधिकांश अनुच्छेद जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होते थे। तो आर्टिकल 35 ए अनुच्छेद 370 से ही उपजा है। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में जम्मू कश्मीर संविधान सभा की सिफारिश पर राष्ट्रपति के आदेश के माध्यम से आया था। यह अनुच्छेद जम्मू कश्मीर की विधायिका को स्थानीय निवासियों को परिभाषित करने का अधिकार देता था, जिसमें से अस्थायी नागरिकों को जमीन खरीदने, कारोबार करने, नौकरी आदि के बारे में विशेष प्रावधान दिए गए थे। इसको 2019 में भारतीय संसद ने अनुच्छेद 370 और आर्टिकल 35 ए के तहत जम्मू कश्मीर को प्रदत्त विशेष दर्जे की समाप्ति को मंजूरी दिया और इकतीस अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो पृथक केंद्र शासित प्रदेश के रूप में पुनर्गठित किया गया। देख सकते हैं इसका जो पीठ था फाइव जीरो के सर्वसम्मति से के फैसले से केंद्र सरकार के द्वारा संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और तीन सौ थर्टी फाइव ए को निरस्त करने के वैध निर्णय को ठहराया। डी आई चंद्रचूड़ अध्यक्ष थे और justice S K Kaul, justice Sanjiv Khanna, justice B R Gavai और जस्टिस सूर्यकांत शामिल थे इसमें। ठीक है, और इसके अलावा देख सकते हैं इसके विषय में आप बहुत बार पढ़े ही होंगे। आर्टिकल 370 को हटाने को वैध ठहराते हुए जम्मू कश्मीर की संविधान सभा के अनुपस्थिति में राष्ट्रपति जम्मू कश्मीर के संदर्भ को में आदेश जारी कर सकता है। तो इस सर्वोच्च न्यायालय ने इस तथ्य को स्वीकार किया कि 5 अगस्त 2019 को तत्कालीन राष्ट्रपति को अनुच्छेद 370 का निरस्त करने का पूरा अधिकार था। सर्वोच्च न्यायालय ने इस तथ्य को भी स्वीकार किया कि अनुच्छेद 370 के तहत दी गई शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति एकतरफा अधिसूचना जारी कर सकते थे। इस हेतु संसद के दोनों सदनों को से साधारण बहुमत से अनुमोदित की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो सर्वोच्च न्यायालय ने इस तथ्य को भी सही ठहराया कि जब अनुच्छेद 370 निरस्त हो चुका है तो जम्मू कश्मीर के संविधान का कोई अस्तित्व नहीं है।
तो और इसके अलावा देखिए न्यायालय ने केंद्र सरकार को जम्मू कश्मीर के राज्य के दर्जे को यथाशीघ्र बहाल करने और 30 सितंबर 2024 तक विधानसभा चुनाव कराने का निर्देश दिया। अब देखिए नमो ड्रोन दीदी योजना के विषय में, ये भारतीय फर्टिलाइजर का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, लेकिन प्राकृतिक संसाधन जैसे कि गैस, फास्फेटिक, पोटास, खनिजों इत्यादि की अपर्याप्त उपलब्धता के कारण यह उर्वरकों का दूसरा सबसे बड़ा इम्पोर्टर भी है। उर्वरकों के आयात पर इस पर निर्भरता को दूर करने के लिए केंद्र सरकार ने बंद पड़ी कई उर्वरक इकाइयों के पुनरुद्धार के साथ साथ आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत नई इकाइयों की स्थापना को प्रोत्साहन किया। इसके तहत केंद्र सरकार ने वैकल्पिक उर्वरक के विकास के लिए स्वदेशी अनुसंधान को भी प्रोत्साहन प्रदान किया। इसके परिणाम स्वरूप लिक्विड नैनो फर्टिलाइजर का विकास संभव हुआ और नैनो यूरिया और नैनो डीएपी जैसे तर, नए तरल उर्वरकों के विकास ने खेतों में उर्वरकों के छिड़काव की एक कुशल प्रणाली के विकास की आवश्यकता भी उत्पन्न कर दी और इस परिप्रेक्ष्य में ड्रोन प्रौद्योगिकी महत्वपूर्ण साबित हुई। किसान ड्रोन के उद्भव से कृषि पद्धतियों में क्रांतिकारी परिवर्तन संभव हुआ। कृषि ड्रोन के माध्यम से उर्वरकों के छिड़काव की प्रणाली स्वचालित हो गई, जिससे समय की भी बचत होगी। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नमो ड्रोन दीदी योजना को मंजूरी प्रदान किया है। प्रधानमंत्री जी ने प्रधानमंत्री महिला किसान ड्रोन केंद्र का भी शुभारंभ किया है। केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। 2025-26 की अवधि के लिए टोटल बारह सौ इकसठ करोड़ रुपए निर्धारित किया गया है। और सेल्फ हेल्प ग्रुप की जो महिलाएं हैं इसको इनको प्रदान किया गया है, इनको जो कि और इस ड्रोन को किसानों को कृषि उद्देश्य हेतु किराए पर दिया जा सकेगा। ठीक है, ड्रोन का उपयोग किस, किसान और खेतों में नैनो उर्वरकों और कीटनाशकों के छिड़काव के लिए किया जा सकेगा। कुल ड्रोन कुल मिलाकर पंद्रह हज़ार ड्रोनों से प्रथम पाँच सौ ड्रोनों को उर्वरक उर्वरक कंपनियों के द्वारा उपलब्ध कराया जाएगा। चौदह हज़ार पाँच सौ ड्रोन अगले दो वर्षों में केंद्रीय सहायता के माध्यम से उपलब्ध कराए जाएंगे। और कुल मिलाकर लागत जो कि दस लाख रुपए हैं सहायक उपकरणों की। अस्सी परसेंट लागत लगभग आठ लाख रुपए केंद्रीय वित्तीय सहायता के माध्यम से प्राप्त होगा। ठीक है, और इसके अलावा देखिए आपने इसको देख ही लिया ड्रोन दीदी के नाम से एक हज़ार नमो ड्रोन दीदी, नमो ड्रोन दीदी को ड्रोन सौंपे हैं। अब देखिए पीएम जनमन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पीएम जनमन के विषय में देख सकते हैं। भारत में जो अनुसूचित जनजाति की आबादी आप जानते हैं दस दशमलव चार पाँच करोड़ है। इसमें से अट्ठारह राज्य और केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह में निवास करने वाले पचहत्तर समुदायों को विशेष रूप से संवेदनशील जनजातीय समूह के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इस समूहों को सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक क्षेत्रों में असुरक्षा का सामना करना पड़ रहा है।
तो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपने बजट भाषण में संवेदनशील इन जनजाति समूहों को सामाजिक आर्थिक स्थितियों में सुधार लाने के लिए प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन को घोषणा किया है। अगले तीन वर्षों में इस मिशन को लागू करने के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए उपलब्ध कराए जाने की भी घोषणा किया गया है। इसमें उनके परिवारों को सुरक्षित आवास, स्वच्छ पेयजल, शिक्षा, स्वास्थ्य स्वास्थ्य, सड़क, दूरसंचार संपर्क, इन सब के लिए बुनियादी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। स्मरणीय पॉइंट ये है कि प्रधानमंत्री जी ने जनजाति गौरव दिवस के अवसर पर झारखंड के खूंटी जिले से प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महा अभियान की शुरुआत किया गया, जिसका नाम है पीएम जनमन। और पचहत्तर जनजाति समूहों का विकास करना था, जो कि खासतौर से संवेदनशील क्षेत्रों को। और इसके अलावा देखिए इसमें चौबीस हज़ार करोड़ रुपए के टोटल परिव्यय को मंजूरी प्रदान किया गया। नाइन मंत्रालय इसमें काम कर रहे हैं, ग्यारह महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं, पक्का घर, सड़क कनेक्टिविटी, पाइप से जलापूर्ति आदि पर केंद्रित किया गया है। ठीक है, इसको विषय में आप जानते ही हैं, ये काफ़ी पुराना भी हो सका है तो आप इसको देख लीजिएगा। इसके अलावा देखिए पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुआ है, इसको जानते हैं। हाल में पड़े छत्तीसगढ़ का चुनाव, इसमें टोटल सीट नब्बे सीट हैं, जो इंपॉर्टेंट वही देखेंगे। और टोटल 76.31 परसेंटेज मतदान हुआ, इसमें बड़ा उलटफेर देखने को मिला। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा और बीजेपी को बहुमत मिला और बहुमत मिला है। इसमें देखेंगे विष्णुदेव सहाय जो कि छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं, चौथे मुख्यमंत्री बने हैं व्यक्ति के रूप में छत्तीसगढ़ के, और पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, और देखिए मध्य प्रदेश विधानसभा में टोटल 230 सीटें पर चुनाव हुआ, 35 सीटें एससी और सैंतालीस सीटें एसटी हैं के लिए आरक्षण है। इसमें टोटल 77.15 मतदान हुआ और इस बार भी सेम रहा, जो सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी है वो भी इस बार 70 परसेंट से अधिक सीटें जीतकर बहुमत हासिल किया। और मोहन यादव जो कि भोपाल में मोहन यादव जो कि उन्होंने नया मुख्यमंत्री के पद के रूप में शपथ ली है। मिजोरम में भी चुनाव हुआ, यहाँ पर टोटल 40 सीटें हैं, यहाँ भी सेम चीज़ें हुआ, 80 परसेंट मतदाता हुआ, मतदान हुआ। और यहाँ पे नौवीं मिजोरम विधानसभा गठन के लिए हुए चुनाव के परिणाम में 4 दिसंबर 2023 को घोषणा हुआ, जिसमें 27 सीटें जोरम पीपुल्स मूवमेंट ने बहुमत जीतकर बहुमत जीता। और इसमें देखिए एक से अधिक महिलाएं जीतने का एक तरह से पहला रिकॉर्ड ही रहा है। और जेपीएम पार्टी के नेता लाल दुहोमा जो कि मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं। 40 वर्षों में यह पहला अवसर है जो मिजो नेशनल फ्रंट और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अतिरिक्त कोई अन्य पार्टी मिजोरम में मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया है। साथ ही साथ देखिए अब राजस्थान में देखते हैं, राजस्थान में टोटल 200 सीटें थी, यहाँ भी कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा, सत्तारूढ़ जो पार्टी है उसको हार का करना पड़ा और यहाँ पे बीजेपी पार्टी को बहुमत मिला। और इसके अलावा देख सकते हैं टोटल seventy six, seventy four point six two percentage मतदान हुआ। भजन लाल शर्मा जो कि राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए। साथ ही साथ दिया कुमारी और प्रेमचंद्र वर्मा ने उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया। तेलंगाना विधानसभा चुनाव 119 सीटें हैं, 71% मतदान हुआ।
इसमें देख सकते हैं तेलंगाना में भी इस बार उलटफेर देखने को मिला। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इस बार बहुमत हासिल किया और जो भारतीय राष्ट्र समिति पार्टी को हराया दिया और 119 सीटों में से सेवन सिक्सटी फोर सीटें जीतकर बहुमत हासिल किया। आठ परसेंट महिलाएं विधायक हैं, कुल दस। और अनुमुला रेवंत रेड्डी ने तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया, जो कि दूसरे मुख्यमंत्री हैं तेलंगाना के। ठीक है, वहीं पर आप देखते हैं मेरा युवा भारत, इसके विषय में देखते हैं। मेरा युवा भारत के विषय में ये भी इम्पोर्टेंट है। पंद्रह अगस्त 2022 को भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ से लेकर सौवीं वर्षगांठ तक की जो पच्चीस वर्षीय, पच्चीस वर्षीय जो है, इसके विषय में अगर हम लोग देखें, पच्चीस वर्षीय अवधि को अमृत साल, अमृतकाल की संज्ञा दिया गया है। इसमें हम लोग देखें क्योंकि वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक अमृत भारत का निर्माण करने की परिवर्तनकारी विकास यात्रा पर आगे बढ़ रहा है। विजन ट्वेंटी फोर्टी सेवन को साकार करने के लिए एक ऐसे फ्रेमवर्क की आवश्यकता होगी जो ग्रामीण युवा, शहरी युवाओं, ग्रामीण शहरी युवाओं को एकल मंच पर ला सके और इसको मेरा युवा भारत के रूप में एक व्यापक सक्षम तंत्र की स्थापना का निर्णय लिया गया है। ठीक है, तो इसमें आप यही देखेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई दिल्ली में कर्तव्य पथ पर देश के युवाओं के लिए मेरा युवा भारत मंच का शुभारंभ किया है। यह एक स्वायत्त निकाय है और इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म प्रदान करता है विकास के लिए, युवाओं के विकास के लिए, युवा नेतृत्व के लिए। ठीक है, तो इसमें हम लोग जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसमें ये देखेंगे कि मेरा युवा भारत मंच राष्ट्रीय युवा नीति में दी गई युवाओं की परिभाषा के अनुरूप पंद्रह से उनतीस वर्ष आयु के युवाओं को लाभान्वित करेगा। ठीक है, इसमें मेरा युवा भारत एक फिजिकल मंच है जिसमें फिजिकल प्लस डिजिटल से संबंधित है। इसका देखिए आज़ादी के अमृत महोत्सव का समापन हुआ है। पचहत्तर वर्ष पूरे होने का उत्सव मनाने और यहाँ के लोगों, संस्कृति और उपलब्धियों के गौरवशाली इतिहास को याद करने के लिए भारत सरकार के द्वारा संचालित एक पहल थी। इसमें हम लोग देखेंगे आज़ादी का अमृत महोत्सव के दौरान ही पंद्रह नवंबर को जनजाति गौरव दिवस के मनाने की घोषणा किया गया और छब्बीस दिसंबर को साहिबजादा जोरावर सिंह, साहिबजादा फतेह सिंह की शहादत में वीर बाल दिवस की मनाने की घोषणा किया गया। चौदह अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के मनाने की घोषणा किया गया था। तो इसमें देखेंगे, इसमें इसके अलावा देखिए राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री जी ने मेरा माटी मेरा देश अभियान को अमृत कलश यात्रा के समापन समारोह में भाग लिया। और इसमें अगर हम लोग देखें तो आज़ादी का अमृत महोत्सव के समापन के अवसर पर प्रधानमंत्री ने शीर्ष प्रदर्शन वाले तीन केंद्र शासित प्रदेश प्रदेश और राज्यों को आज़ादी का अमृत महोत्सव पुरस्कार प्रदान किया, जिसमें से जम्मू कश्मीर, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान है। ठीक है, आई होप क्लियर हो गया होगा। इसमें देखिए मेरा माटी मेरा देश के विषय में देख सकते हैं। मेरा माटी मेरा देश एक देशव्यापी और लोकाभिमुख अभियान है जिसमें भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में आयोजित किया गया था। क्लियर हुआ? और इस अभियान का टैगलाइन है मिट्टी को नमन और वीरों को वंदन। नमो भारत ट्रेन भारत की पहली रैपिड रेल सेवा बना, इसको भी देख सकते हैं, तो इम्पोर्टेंट है। इसके माध्यम से देखा जाए तो क्षेत्रीय कनेक्टिविटी को रूपांतरित करने के प्रधानमंत्री के विजन के अनुरूप क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट प्रणाली का विकास किया गया। आरआरटीसी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में क्षेत्रीय नोड्स को जोड़ने वाली एक नई रेल आधारित प्रणाली थी। यह एक समर्पित उच्च गति, उच्च क्षमता से युक्त आरामदायक यात्री परिवहन सेवा है। यह देश भर में एक शहर से दूसरे शहर तक सुरक्षित, विश्वसनीय और आधुनिक आवागमन की सुरक्षा प्रदान करता है। ठीक है, इसमें यही पॉइंट है। इसमें गलियारे जो हैं कि Delhi Ghaziabad Meerut, Delhi Gurugram NCRB Alwar N N B, Delhi Panipat, Delhi Faridabad, Ballabhgarh, Palwal, ये सब आप देख सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में इसका उद्घाटन किया था। नमो भारत ट्रेन को राष्ट्र को समर्पित किया, पहली रैपिड रेल सेवा है। ठीक है, अब देखिए दिल्ली गाजियाबाद मेरठ आरआरटीसी टीएस गलियारे की कुल लंबाई बयासी दशमलव आठ एक पाँच किलोमीटर है। अब देखेंगे इस गति के साथ दिल्ली से मेरठ तक कुल दूरी एक घंटे से भी कम समय में तय किया जा सकता है। इसके अलावा देख सकते हैं गंगा डॉल्फिन उत्तर प्रदेश का जलीय जीव गांगे डॉल्फिन, इसका वैज्ञानिक नाम है प्लेनिस्टा गंगेटिका है। उल्लेखनीय पॉइंट है कि गांगे डॉल्फिन विश्व में मीठे पानी में पाए जाने वाली चार डॉल्फिन प्रजातियों में से एक है। इसके अतिरिक्त शेष तीन मीठे पानी को डॉल्फिन में यांगजे नदी चाइना में पाई जाने वाली बैजी डॉल्फिन, सिंधु नदी में पाई जाने वाली भूलन डॉल्फिन और अमेजन नदी में पाई जाने वाली बोटो डॉल्फिन के नाम से उल्लेखनीय है। 2006 में चीन की नदी डॉल्फिन को विलुप्त घोषित किया गया था। और इसमें अगर हम लोग देखें, इसमें डॉल्फिन प्रायः समुद्री जल में ही पाई जाती हैं। इसके अतिरिक्त वर्णित चारों प्रजातियां केवल नदियों और झीलों में पाई जाती हैं। गंगा नदी डॉल्फिन को प्रायः टाइगर ऑफ द गंगा के नाम से भी जानते हैं, ये भी ध्यान देने की जरूरत होती है। मीठे पानी में रह सकती है गंगा नदी डॉल्फिन और ये स्तनधारी अंधे होते हैं, ठीक है, इसको भी। और इको जो ध्वनि उत्सर्जित करना और परिवर्तित ध्वनि को सुनकर वस्तुओं का शिकार करना या पता लगाना इनका एक तरह से काम होता है। स्मरणीय पॉइंट है कि उत्तर प्रदेश के वन विभाग के द्वारा जलीय जीव के रूप में मान्यता देने की घोषणा किया गया है। 2010 में राष्ट्रीय जलीय जीव के भी रूप में गंगा नदी डॉल्फिन को अधिसूचित किया गया है। असम सरकार के द्वारा राज्य का जलीय पशु भी है और 2019 में सिंधु नदी के डॉल्फिन को राज्य का जलीय पशु घोषित किया गया है, सिंधु नदी का डॉल्फिन। उत्तर प्रदेश के राज्य मछली चितला है और देसी बांगुर बिहार की राज्य मछली है। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में गंगा नदी डॉल्फिन को संकटग्रस्त की श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट में घोल मछली गुजरात की राज्य की पहली मछली, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसमें देख सकते हैं घोल मछली।
इक्कीस नवंबर दो, इक्कीस नवंबर को मनाया जाता है विश्व मासिक दिवस। और घोल मछली का जो वैज्ञानिक नाम है प्रोटोनिबिया डायकेथस है और यह भारत में सबसे बड़ी मछलियों में से एक है। इसको गोल्डन फिश के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम दे, देखा जाए तो देखिए गंगा नदी के किनारे गंगा नदी डॉल्फिन के महत्वपूर्ण आवासों को संरक्षित के रूप में अधिसूचित किया गया, जैसे कि विक्रमशिला डॉल्फिन कहाँ पे है? बिहार में है, बिहार के भागलपुर जिले में। अब देखिए भारतीय पेषण भे, भेषज संहिता आयोग, इसके में देखेंगे भारतीय भेषज संहिता जो कि इंडियन फार्माकोपियो को केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से प्रकाशित किया गया है, भारतीय भेषज संहिता आयोग। और इसमें क्या है कि भारत में निर्मित या विपणन की जाने वाली दवाओं को मानकों की आधिकारिक पुस्तक के रूप में मान्यता प्राप्त है, ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं तीन से चार अक्टूबर को फार्माकोपियल वार्ता समूह की वार्षिक बैठक का आयोजन हैदराबाद में संपन्न हुआ और यह अमेरिका, यूरोप, जापान के बाहर आयोजित की एक प्रथम बैठक थी, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं और डब्ल्यू एच ओ इस समूह में पर्यवेक्षक के रूप में कार्य करता है, इंपॉर्टेंट है ये। इसके अलावा देखिए समस्का सरस्का केंद्रीय जनजाति विश्वविद्यालय, देखिए समस्का सरस्का जठारा कुंभ मेला के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला है। यह आपको नाम तो जानते हैं, एशिया का सबसे बड़ा जनजाति मेला है। यह तेलंगाना के दूसरे सबसे बड़े जनजाति समूह कोया जनजाति के द्वारा किया जाता है। यह द्विवार्षिक मेला है। तेलंगाना के मुलुगु जिले के तड़वाई मंडल स्थित मेदाराम गांव में आयोजित किया गया है। यह मेला समस्का और सरलम्बा के नेतृत्व में जनजाति विद्रोह के याद में किया जाता है। और स्मरणीय पॉइंट ये है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने केंद्रीय विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2023 को संसद में प्रस्तुत करने की भी स्वीकृति प्रदान की गई। अब देखिए ट्रेवल फॉर लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट, लाइफ मिशन भारत के नेतृत्व वाला एक वैश्विक जन आंदोलन है। इसका उद्देश्य है कि पर्यावरण की रक्षा और संरक्षण के लिए व्यक्तिगत और सामुदायिक कार्यवाही को प्रेरित करना। पर्यावरण के लिए जीवन शैली से संबंधित है लाइफ का तात्पर्य था। यह मिशन सर्वाधिक सर्वप्रथम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक नवंबर 2021 को ग्लासगो यूनाइटेड किंगडम में आयोजित के पक्षकारों के सम्मेलन के छब्बीसवें कॉप ट्वेंटी सिक्स में प्रस्तावित किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एकता नगर, जो कि गुजरात स्थित जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है, यहाँ से मिशन लाइफ की औपचारिक शुभारंभ की घोषणा किया था। 2028 तक भारत में न्यूनतम 80 परसेंट गाँवों और शहरों को पर्यावरण पर्यावरण अनुकूलन बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। क्लियर हुआ? इसके अलावा देखा जाए इसमें स्मरणीय पॉइंट तो आप जानते ही हैं, नई दिल्ली से ट्रेवल फॉर लाइफ कार्यक्रम को वैश्विक रूप से लॉन्च किया गया है। और इसमें देखिए दो अलग अलग क्षेत्रों का प्रारंभ किया गया, पहला स्वच्छता के लिए ट्रेवल फॉर लाइफ और ग्रामीण पर्यटन के लिए ट्रेवल फॉर लाइफ है, ठीक है। अब देखिए सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता का भी शुभारंभ हुआ और विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर जो 27 सितंबर को मनाया जाता है, सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम पुरस्कार की घोषणा किया गया। इसमें 35 गांवों को पुरस्कृत किया गया, यही जानिए बस। स्वर्ण श्रेणी में पुरस्कृत गांव है दावर बांदीपोरा जम्मू कश्मीर का, सरमोली पिथौरागढ़ उत्तराखंड का, रेयक नुममित मिजोरम का है। इस तरह उत्तर प्रदेश का कुनौना ग्राम को रजत पुरस्कार में शामिल किया गया। अब देखिए राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड का गठन किया गया है। इसका वनस्पति नेम आप जानते हैं जिंजी बेरेसी है, एक पुष्पीय पादप है, सदाबहार और औषधि गुणों से युक्त पौधा है और भारतीय उपमहाद्वीप और दक्षिण पूर्व एशिया में उगाया जाता है। करक्यूमिनाइड्स हल्दी से हल्दी में उपस्थित प्रमुख जैव सक्रिय यौगिक है। यह जैव सक्रिय यौगिक प्रति ऑक्सीकारक और कैंसर रोधी गुणों के लिए उत्तरदायी होते हैं। भारत सरकार ने राष्ट्रीय बोर्ड हल्दी बोर्ड के गठन को अधिसूचित किया है। राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड देश में हल्दी और हल्दी उत्पादों के विकास एवं संवर्धन पर ध्यान केंद्रित करेगा। हल्दी बोर्ड के निम्न प्रमुख कार्य होंगे। यह हल्दी बोर्ड स्वास्थ्य संबंधी लाभों के विषय में जागरूकता बढ़ाएगा और हल्दी की खपत को बढ़ाने की दिशा में कार्य करेगा। हल्दी के निर्यात को भी बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नए बाजार विकसित करेगा। एक बिलियन डॉलर तक पहुंचने का अनुमान व्यक्त किया गया। अब देखिए नारी शक्ति बंधन अधिनियम के विषय में विगत वर्षों के दौरान लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिला आरक्षण विधेयक को पेश किया गया। सर्वप्रथम महिला आरक्षण विधेयक ग्यारहवीं लोकसभा में तत्कालीन प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा के कार्यकाल उन्नीस सौ छियानवे में प्रस्तुत किया गया था और दूसरी बार बारहवीं लोकसभा में तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में प्रस्तुत किया गया था और तीसरी बार तेरहवीं लोकसभा में पुनः अटल बिहारी वाजपेयी के दौरान प्रस्तुत किया गया था। और हालांकि राजनीतिक दलों के सर्वसम्मति से के अभाव में यह विधेयक पास नहीं हो सका। तो इस समय मनमोहन सिंह के कार्यकाल में भी लोकसभा के बजाय राज्यसभा में प्रस्तुत किया गया था और इस विधेयक को पारित कर दिया गया था। हालांकि 2014 में पंद्रहवीं लोकसभा में भंग होने के साथ ही साथ ये विधेयक स्वतः ही समाप्त हो गया था। तो स्मरणीय पॉइंट ये कि संविधान एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक 2023 के नाम से लोकसभा में प्रस्तुत किया गया था। इस विधेयक को लोकसभा के द्वारा पारित किया गया था। ठीक है, और इसके अलावा राज्यसभा में पारित हुआ एक सौ छठवें संविधान संशोधन 2023 के रूप में अधिनियमित हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें देखिए इस कानून को औपचारिक रूप से नारी शक्ति बंधन अधिनियम का नाम दिया गया और इसको नए संसद भवन में पारित होने वाला पहला विधेयक महिला आरक्षण विधेयक के रूप में। इसमें न्यूनतम भागीदारी रहेगी 33% महिला भागीदारी रहेगी, विधायिकाओं में रहेगी। ठीक है, इसमें देख सकते हैं एक सौ छठवां संविधान संशोधन 2023 के माध्यम से दो सौ उनतालीस ए ए में संशोधन किया गया गया और तीन सौ तीस ए, तीन सौ बत्तीस ए, तीन सौ चौंतीस ए में इसको जोड़ा गया।
ठीक है, तो आप I hope जानते हैं। लोकसभा में एस सी एस टी के लिए आरक्षित में से एक तिहाई महिलाओं के लिए आरक्षित होगी। वहीं पर लोकसभा में अन्य प्रत्यक्ष निर्वाचन के माध्यम से भरी जाने वाली कुल सीटों की एक तिहाई सीटें एस सी एस टी जनजाति की महिलाओं के लिए आरक्षित सीटों की संख्या महिलाओं के लिए आरक्षित होगी। ठीक है, इसको आप देख लीजिएगा। तो बस यही है। और प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना बहुत इंपॉर्टेंट योजना है, खासतौर से जो कारीगर हैं, शिल्पकार हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था में बहुत ही इनका इंपॉर्टेंट हिस्सा रहता है, इनके लिए ये विश्वकर्मा योजना को लाया गया है। और ये लोग मुख्यतः लोहार, स्वर्णकार, कुम्हार, बढ़ई ये सब आदि व्यवसाय में संलग्न रहते हैं। इनके लिए प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई दिल्ली में इसको लॉन्च किया। और केंद्रीय योजना है यह। इसमें देखिए सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय को नोडल मंत्रालय में नियुक्त किया गया है। इसमें टैगलाइन है सम्मान सामर्थ्य समृद्धि। पाँच वर्षों के लिए योजना निर्धारित रहेगी। पंद्रह जो अट्ठारह पारंपरिक व्यवसाय हैं इसमें शामिल किया गया है। आप देख सकते हैं बढ़ई, नाव निर्माता, अस्त्र, लोहार, हथौड़ा, ताला बनाना, स्वर्णकार, माला बनाने वाले, धोबी, दर्जी, ये सबको शामिल किया गया है। ठीक ठीक है, ये सभी लोग इसमें पात्र होंगे। और इन्हें गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए बेहतर और अत्याधुनिक उपकरणों को पहुंच को सुगम बनाया जाएगा, कौशल को अपग्रेड किया जाएगा, ठीक है, और इनको प्रमाण पत्र और विश्वकर्मा आईडी भी प्रदान की जाएगी। अब देखते हैं आयुष्मान भव अभियान के विषय में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट योजना है। यह भी सतत विकास लक्ष्य, अच्छे अच्छे स्वास्थ्य और कल्याण से संबंधित है। आयुष्मान भारत में बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें देख सकते हैं चार स्तंभ शामिल हैं, health and wellness centre, PM Jai, प्रधानमंत्री भारत आयुष्मान भारत स्वास्थ्य अवसंरचना मिशन, प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, ये सब शामिल है। ठीक है, तो यह एक व्यापक राष्ट्रव्यापी स्वास्थ्य सेवा पहल है। प्रत्येक गांव और शहर तक स्वास्थ्य सेवाओं की अधिकतम कवरेज सुनिश्चित करता है। अब देखेंगे हम लोग रांची भारत का पहला सौर शहर बना है। रांची मध्य प्रदेश का रायसेन जिला में एक छोटा सा नगर है। और रांची सांची सॉरी सांची रांची नहीं सांची है, सांची स्तूप, एकाश्मी की अशोक स्तंभ, मंदिर, बौद्ध विहार के कारण विख्यात है। इसमें सांची के स्तूप को सबसे प्रमुख माना जाता है। द, इसे the great स्तूप के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, उन्नीस सौ नवासी में सांची स्थित बौद्ध स्मारकों को यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में इसको शामिल किया गया है। और भारत के प्रथम सौर शहर के रूप में भी उस समय के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा इसको लोकार्पण किया गया। यहाँ पर नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन शहर बनने के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने नवी और नवीकरणीय ऊर्जा विभाग आईआईटी कानपुर के साथ हस्ताक्षर भी किया, एमओयू भी किया। ठीक है, तो आप देख सकते हैं भविष्य में सांची के निकट मुलगांव में पाँच मेगावाट की एक सौर परियोजना की स्थापित की जाएगी, जो कृषि क्षेत्र की योजना की आवश्यकताओं को पूर्ति करेगा। इससे कार्बन डाइऑक्साइड की जो उत्सर्जन में कटौती की जाएगी, लगभग चौदह हजार टन की कटौती की जाएगी। साथ ही साथ देखिए Modhera twenty four into Twenty four into seven सौर ऊर्जा संचालित गांव बना है, जो कि मोढेरा गुजरात का है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दौरा के दौरान इसको संचालित किया था। चौबीसों घंटा सौर ऊर्जा से संचालित होगा यह गाँव। छः मेगावाट क्षमता का एक सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जा रहा है। इसको सन विलेज परियोजना के तहत इसको किया गया है। तो देखिए यहाँ से राष्ट्रीय घटनाक्रम को हम लोग बहुत ही अच्छे ढंग से कंप्लीट किए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट में देखेंगे इसमें इसमें देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग ऐड कर देंगे जो इंपॉर्टेंट रहेगा राष्ट्रीय घटनाक्रमों को, लगभग हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। इसके बाद हम लोग देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you so much.